हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में WORLD HISTORY देखने वाले हैं। विश्व_इतिहास स्पेशल आज का क्लास है। क्लास में क्या-क्या देखेंगे, तीन से पाँच मिनट के आसपास आप पहले क्लास को समझिए और उसके बाद आप क्लास को देखना स्टार्ट करिएगा। देखिए, आज के इस क्लास में हम लोग फ्रांस की जो क्रांति हुई थी और राष्ट्र का जो विचार आया था, सबसे पहले तो इस पॉइंट को देखने वाले हैं। टॉपिक नंबर ये फर्स्ट रहने वाला है। टॉपिक नंबर सेकेंड, यूरोप में समाजवाद को देखेंगे, ठीक है। थर्ड में देखने वाले हैं रूसी क्रांति को। नंबर फोर पर अगर बात करें, इटली और जर्मनी का एकीकरण हुआ था, उसे समझेंगे। नंबर पाँचवें पर आ जाइए, पहला वाला विश्व युद्ध, फिर उसके बाद दूसरा वाला जो विश्व युद्ध होता है इसे देखेंगे। और उसके बाद आप टोटल तिरपन सवाल को देखने वाले हो। विश्व_इतिहास में जो सवाल बनता है ना, टोटल तिरेपन सवाल है, उसे देखेंगे। कहने का तो बस तिरेपन है, ठीक है। अगर आप क्लास को ध्यान से देखेंगे ना तो इसका जो जो आपका आपको एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा, डिस्कशन दिया जाएगा, काफ़ी ज़बरदस्त वाला आज का क्लास में एक्सप्लेनेशन रहने वाला है। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कहिए कि सवाल यहाँ से आपका बन जाएगा। अब जो भी लोग first time second time world history पढ़ रहे हैं, पढ़ना चाह रहे हैं, आपसे एक बात कहना चाहेंगे, समझिएगा। आप अपने प्यारे भारत में रहते हो। अगर यहाँ पर उत्तर प्रदेश का नाम लिया जाए, दिल्ली का नाम लिया जाए, हरियाणा कहा जाए, पंजाब कहा जाए, झारखंड, बिहार नाम सब कहा जाए, आप अच्छे से समझ लेंगे, आपके दिमाग में एक अच्छे से मैप आ जाएगा। आप दो चार पाँच नेता का नाम ले लीजिए, ठीक है। जैसे मैं अगर कहा जाए अरविंद केजरीवाल, योगी आदित्यनाथ, नीतीश कुमार, उसके बाद आप ले लीजिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राहुल गांधी। अगर इन सब का नाम आपको कह रहे हैं, आप देखिए सब नाम समझ रहे हैं ना, हर एक पॉइंट को समझ पा रहे हैं। अब जब आप क्लास देखोगे तो आपको नाम सुनने को मिलेगा रॉबर्ट ओवेन, ठीक है, महिला क्रांतिकारी ओलंपे द गूज करके सुनने को मिलेगा, ये नाम है। जार निकोलस सेकेंड है। लेनिन का नाम तो वगैरह आप तो ये जानते ही होंगे। पेट्रोग्राद नाम सुनने को मिलेगा, तो शायद आपको लगेगा कि मतलब होता है ना, थोड़ा सा हो सकता है कि समझने में आपको हो सकता है थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो, ठीक है। जो लोग पहले से WORLD HISTORY पढ़ चुके हैं उसके लिए उसके लिए सब कहा ही नहीं जा रहा है। आप चाहिए तो क्लास को आगे कर लीजिए, पाँच मिनट के आसपास से क्लास देखना स्टार्ट कर दीजिए, क्लास आपको मिल जाएगा। लेकिन जो भी लोग नए हो और आप WORLD HISTORY पर पकड़ बनाना चाहते हो, तो आप समझिए इस बात को।
नॉर्मल स्पीड में आप इस क्लास को एक बार पहले देख लीजिए, लगभग दो घंटे के आसपास में आज के इस क्लास को ख़त्म करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग जो टॉपिक है ये सारे टॉपिक को पढ़ने वाले हैं, उसके बाद एमसीक्यू लगाएंगे, ठीक है। तो आप ना क्या करिए, सबसे पहले क्लास को ध्यान से एक बार अच्छे से देख लीजिए, जो समझ में आता है समझिए, जो नहीं आता है उसे छोड़ दीजिए, दोबारा फिर देखिएगा और तीसरी बार आपको एक बार और देखना है। जब आप तीसरी बार देखेंगे यकीन मानिए काफ़ी हद तक आप हर एक पॉइंट को समझने लगेंगे, हर एक चीज़ आपको याद होने लगेगा। पहली बार में याद करने का कोशिश मत करिए। अगर आप टीचिंग एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और नाइन टेंथ वाला आपका एग्ज़ाम है, तो आप समझ लीजिए कि आज का जो यह क्लास है आपके लिए मतलब बेस्ट क्लास होने वाला है, इससे बेस्ट आपको जल्दी देखने को ना मिले, ठीक है। सबसे पहले हर एक पॉइंट को आपको बताया जाएगा, उसके बाद आपको उसका एमसीक्यू करवाया जाएगा एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अब ये आप पे छोड़े जा रहे हैं, आप इस चीज़ को समझेंगे। एक बार दो बार में आपको क्लास समझ में शायद नहीं आए, जो भी लोग नए हो आप क्लास को रिपीट करके देखिएगा, दो से चार बार देखिए। बहुत जगह भटकने से अच्छा है एक बार इस क्लास को अच्छे से आप कंठस्थ कर लीजिए, याद कर लीजिए, अपने माइंड में उतार लीजिए अच्छे से। जैसा कि आपको बताया गया कुछ कुछ नाम, तो वही नाम आपको कंफ्यूज करेंगे, तो आपको बस नाम पे पकड़ बनाना है, बाद बाकी सब कुछ आपके लिए आसान हो जाएगा। कोशिश करिए अगर संभव हो सके तो अपने रूम में एक वर्ल्ड मैप लगा लीजिए, बड़ा वाला एक वर्ल्ड मैप लगाइए और देश सबको थोड़ा सा देखने का कोशिश करिए कौन सा देश कहाँ पर है। आशा करते हैं कि आप काफ़ी ज़्यादा खुद में समझदार हैं और बहुत कुछ आप अच्छा कर भी रहे हैं। जो भी लोग नए थे उनके लिए आपको ये बात बताया गया, आप इतना ज़रूर फॉलो करिएगा, ठीक है। तो आइए World history का सबसे पहले टॉपिक वाइज जो टोटल आपको छः टॉपिक छः सात टॉपिक बताए गए उसे देखते हैं और उसके बाद लगाएंगे इसका क्लास, मतलब एमसीक्यू लगाने वाले हैं। अगर आपको बस एमसीक्यू देखना हो तो एक घंटा के आसपास से आप क्लास को देखना स्टार्ट करिए, आपको एमसीक्यू देखने को मिल जाएगा। और अगर आप टॉपिक पढ़ना चाहते हो तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी की सुबह पेरिस नगर में आतंक का माहौल था। सम्राट ने सेना को शहर में घुसने का आदेश दे दिया था। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल यहीं से बनेगा आपके लिए। क्या डेट था? तो चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी का डेट था। पेरिस नगर में कहाँ क्या था वहाँ पर? तो आतंक का माहौल। सम्राट ने क्या किया? सेना को शहर में घुसने का आदेश दे दिया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जितना कहा जा रहा है आप उससे काफ़ी ज़्यादा समझ लीजिए, यह वाला डेट मायने रखता है आपके लिए। सेकंड पॉइंट है, सैकड़ों लोगों का एक समूह पेरिस नगर के पूर्वी भाग की ओर चल पड़ा और बास्टिल किले की जेल को तोड़ डाला, जहां भारी मात्रा में गोला बारूद मिलने की संभावना थी। दो सवाल यहाँ पे दूसरा बन गया आपके लिए, क्या? तो किले का नाम पूछा जाएगा बास्तिल, ऑप्शन इस तरीके से दिया जाएगा। अभी आप सवाल जब करेंगे तो देखिएगा कंफ्यूजन कैसे होगा। तो ध्यान रखना है कि बास्तिल का किला था, डेट था चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी का सुबह, शहर का नाम था पेरिस। सम्राट क्या किए, सेना को शहर में घुसने का आदेश दे दिए थे। लोग कहाँ पर गए, तो पेरिस नगर के पूर्वी भाग पर गए थे, ठीक है, पेरिस के पूर्वी भाग पर गए थे, यह भी ध्यान रखेंगे। यहाँ पर ये किला था, कौन सा, बास्तिल का किला। अब आइए समझिए यहाँ पर अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में, अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में फ्रांसीसी समाज किस तरीके से था, क्या क्या चल रहा था, समझिए। सत्रह सौ चौहत्तर में बुर्बो राजवंश का लुई सोलहवां फ्रांस की राजगद्दी पर आसीन हुआ, मतलब बैठा। उस समय उसकी उम्र उम्र जो है वो केवल 20 साल की थी और उसका विवाह किससे हुआ था, तो ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मेरी एंटोएनेट से हुआ था। पता होगा आपको अगर तो अच्छी बात है, ये जो ऑस्ट्रिया की राजकुमारी है मैरी एंटोएनेट, इनको भी बाद में फांसी दी गई थी। समझिए यहाँ पे फिर से सत्रह सौ चौहत्तर में बुर्बो राजवंश का, यहाँ पे सवाल बनता है राजवंश का नाम बताइए, तो कंफ्यूजन होता है वहाँ पर, ठीक है। नाम आप याद रखिएगा, बुर्बो राजवंश था सत्रह सौ चौहत्तर में। लुई सोलहवां कहाँ बैठता है, फ्रांस की राजगद्दी पर बैठता है। उस समय उसकी उम्र केवल 20 साल की थी। विवाह किससे होता है, ऑस्ट्रिया की राजकुमारी, नाम है मैरी एंटोएनेट, ठीक है। लुई सोलहवें के शासनकाल में फ्रांस ने अमेरिका के तेरह उपनिवेशों को साझा शत्रु ब्रिटेन से आज़ाद कराने में सहायता दी थी। लुई सोलहवें के शासनकाल में फ्रांस ने ना अमेरिका में जो टोटल तेरह उपनिवेश था, आप ऐसे समझिए ना कि तेरह आप कह सकते हो शहर मान लीजिए समझने के लिए, टोटल तेरह शहरों का एक समूह था, उस पर साझा शत्रु कौन था इसका, फ्रांस का, तो ब्रिटेन था, और ब्रिटेन से आज़ाद कराने में अमेरिका की इन्होंने मदद की थी। अब यहाँ पर समझिए, फ्रांस में तीन स्टेट्स हुआ करते थे, ठीक है, तीन वर्ग में बांटा गया था। पहला होता था प्रथम स्टेट्स, इसमें पादरी रहते थे, दूसरे वाले में कुलीन वर्ग रहते थे, और तीसरे में कौन रहते थे, तो बड़े व्यवसायी, व्यापारी, अदालती कर्मचारी, वकील आदि, ठीक है। इसमें ये फर्स्ट कैटेगरी हो गया। सेकेंड में कौन थे, मध्यम किसान और कारीगर, और तीसरे वाले में इसमें कौन थे, तो छोटे किसान, भूमिहीन मजदूर, नौकर। समझ गए? कहने का मतलब है टोटल तीन तरह का विभाजन वहाँ पर किया गया था। एक में पादरी वर्ग आते थे, आप ऐसे समझिए कि बहुत जगह आप देखते हैं कि धर्म जो है वो सब चीज़ पे हावी रहता है, तो पादरी वो जो लोग थे ना वो सबसे ऊपर थे, ठीक है, मतलब धर्म सबसे ऊपर रखा गया था। उसके बाद आते थे जो जो कहिए कि दूसरे वर्ग में आते थे कुलीन वर्ग, ठीक है, और तीसरे में कौन थे, तो जो जो बड़े व्यवसायी थे, व्यापारी थे, अदालती थे, कर्मचारी थे। फिर उसके बाद मध्यम किसान और कारीगर को रखा गया था, और सबसे नीचे में किसे रखा गया था, छोटे किसान, भूमिहीन मजदूर और नौकर लोग थे उसमें। अब यहाँ पर यह वाला जो डेट और कुछ नए शब्द में जो आपका कुछ कुछ डेटा दिया गया है इसे तो आप रट लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ से सवाल पूछा ही जाता है। देखिए यहाँ से देखिए टाइल पे पहले आइए। टाइल क्या होता था? टाइल होता था सीधे राज्य को अदा किया जाने वाला कर। कंफ्यूजन यहाँ बहुत ज़्यादा होता है टाइल, और दूसरा है ना टाइथ, इन्हीं दोनों में कंफ्यूजन होता है। टाइथ जो है चर्च के द्वारा वसूले जाने वाला टैक्स होता था। यह कर कृषि उपज के, ध्यान रखेंगे, दसवें हिस्से के बराबर हुआ करता था। अब यहाँ पर टाइल और टाइथ में कंफ्यूजन है अगर आपको, तो देखिए एक छोटा सा दिमाग में ट्रिक लगाइए। टाइल है ना, टाइल, टाइल, टाइल को आप टाइल्स कह सकते हो, जो घर वगैरह में लगता है ना टाइल्स घर में लगता है, तो वो ना राज्य को दिया जाने वाला सीधा कर हुआ करता था, ठीक है, टाइल। और टाइथ, इथ, ये जो इथ है ये चर्च के लिए होता था, इथ से आप चर्च रखने का कोशिश करिए, याद, याद मतलब रखने का कोशिश करिए, है ना। टाइल होता था सीधे राज्य को अदा किया जाने वाला कर, और टाइथ होता था क्या, तो चर्च के द्वारा वसूला जाने वाला कर, और ये ना दसवां भाग हुआ करता था, ठीक है। अब देखिए पादरी वर्ग पर आइए। चर्च के विशेष कार्यों को, कार्यों को करने वाले व्यक्तियों का समूह होता है, ये आप जानते हो। अभी आपको बताया गया एस्टेट्स क्या था, तो क्रांति के पहले ना फ्रांस का जो समाज था, सत्ता था, वो देखिए क्रांति पूर्व फ्रांसीसी समाज में सत्ता और सामाजिक हैसियत को अभिव्यक्त करने वाला श्रेणी हुआ करता था, और लिब्रे जो था फ्रांस की मुद्रा था, और सत्रह सौ चौरानवे में इसको समाप्त कर दिया गया था। यहाँ पे आपको तीन पॉइंट सबसे ज़्यादा याद रखना है, कौन कौन सा, लिब्रे फ्रांस की मुद्रा थी, सत्रह सौ चौरानवे में समाप्त हुआ था। ऑप्शन में आपका ना बिरानवे, तिरानवे, चौरानवे और एक इक्यानवे, ये ऑप्शन रहेगा ना, तब आपको पता चलेगा कि ये वाला डेट आपको याद आता है या नहीं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, चौरानवे में ये समाप्त हुआ था। दूसरा पॉइंट आपको या, पहला तो ये हो गया, दूसरा क्या याद रखना है, टाइथ। टाइथ चर्च के द्वारा वसूल किया जाने वाला कर होता था, यह कर कृषि उपज का दसवां भाग हुआ करता था। और तीसरा पॉइंट याद रखना है यहाँ पर टाइल, सीधे राज्य को अदा किया जाने वाला ये कर हुआ करता था टाइल। यह तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट पॉइंट है, अठारहवीं सदी में एक नए सामाजिक समूह का उदय हुआ जिसे मध्य वर्ग कहा गया। अठारहवीं सदी में, ठीक है, एक नया सामाजिक समूह का उदय होता है जिसे मध्य वर्ग कहा जाता है। अब यहाँ पर आइए, जॉन लॉक एक व्यक्ति हैं, इनका नाम आपको याद रखना है, लॉक। ये ना टू ट्रीटाइजेज ऑफ गवर्नमेंट नाम से एक पुस्तक लिखते हैं, ठीक है। उसमें ना राजा के दैवी और जो निरंकुश अधिकार है उसके सिद्धांत का खंडन करते हैं, मतलब विरोध करते हैं। अब यहाँ पर याद कैसे रखेंगे भाई, जॉन लॉक, लॉक करना मतलब ताला बंद करना, लॉक कर देना। आप ऐसे समझिए कि राजा के दैवी अधिकार के लिए ना, राजा जो अपने आप का कहिए लॉक कर लिए थे ना कि दैवी अधिकार उन्हीं के पास है, जो चाहेंगे वही कर सकते हैं, तो उसको उसका कहिए कि विरोध करने के लिए ना टू ट्रीटाइज ऑफ गवर्नमेंट लिखा गया था। किसके द्वारा? जॉन लॉक के द्वारा। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन कहिए है, बहुत बार पूछा गया एग्जाम में। नेक्स्ट है मॉन्टेस्क्यू, इन्होंने the spirit of the laws नाम से रचना की है। इन्होंने सरकार के अंदर विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता विभाजन की बात कही गई है। आपको पता है ना, काफ़ी सारे देश में विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका को अलग-अलग बांटा गया है। आपको पता है अपने भारत में किस तरह का सत्ता का विभाजन हुआ है, तो ये कहिए कि इन्हीं का then है, मॉन्टेस्क्यू का the spirit of the laws नाम से पुस्तक था इनका। यहाँ तक जो जो पॉइंट आपको मेन बताया गया, पाँच छः पॉइंट था, आपको याद रखना है। कौन कौन सा था एक बार फटाफट सुनिए। चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी की सुबह में पेरिस नगर में क्या हुए थे, सेना को घुसने का आदेश दिया गया था। काफ़ी सारे लोग पेरिस नगर का जो पूर्वी भाग था उसकी ओर चले गए थे। बास्तिल का किला था उसको तोड़ डाले थे। सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी अभी आपको जस्ट बताया गया था, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बुर्बो राजवंश का लुई सोलहवां था, ठीक है, लुई सोलहवां, इन्होंने फ्रांस की गद्दी पर ये क्या किए थे, बैठे थे। उम्र कितना था उस वक्त इनका, तो बस बीस वर्ष। शादी किनसे हुआ था, ऑस्ट्रिया की राजकुमारी था, नाम था मैरी एंटोनेट। तेरह जो उपनिवेश था अमेरिका में, उसकी मदद के लिए लुई सोलहवें ने क्या किए थे, सेना वगैरह को भेजे थे। तीन भागों में जो वहाँ के लोग थे बटे हुए थे, पादरी, कुलीन और तीसरे में बड़े व्यवसायी, फिर मध्यम किसान और लास्ट में छोटे किसान को रखा गया था। लिब्रे क्या था, फ्रांस का मुद्रा, जिसे कि सत्रह सौ चौरानवे में समाप्त कर दिया गया था।
टाइथ क्या था, टाइल क्या था? टाइल लास्ट में लॉ था टाइल। टाइल जो है ना घर में लगाते हो आप, तो टाइल जब घर में लगाते हो तो आप सीधे दुकान से खरीदते हो, इस तरह से ध्यान रखिए जा करके, तो सीधे राज्य को दिया जाने वाला कर था। और टाइथ जो है वो चर्च के द्वारा वसूल किया जाता था, जो कि टाइथ का एक फिक्स अमाउंट था। मतलब ऐसे समझिए कि जो उपज होता था, जो भी पैसा होता था, उसका दसवां हिस्सा दिया जाता था किसे? चर्च को। अब आपके मन में सवाल आना चाहिए कि क्या राज्य को भी दिया जाने वाला जो कर था, क्या उसका भी अमाउंट फिक्स था, कितना परसेंट देंगे? जैसे महाजनपद में आपने देखा था ना, वन बाय सिक्स दिया जाता था, लिया जाता था, वसूल किया जाता था। तो क्या टाइल भी जो राज्य को दिया जाता था उसका कोई अमाउंट फिक्स था? तो नहीं, टाइल का नहीं था, टाइथ का था। टाइथ मतलब जो चर्च को दिया जाता था वह दसवां हिस्सा था, लेकिन राज्य को दिया जाने वाले में कोई हिस्सा फिक्स नहीं था, कम ज़्यादा होते रहता था। तो वो आपके बुक में दिया भी नहीं गया, उस पर आपको ध्यान भी नहीं देना है, यहाँ से सवाल पूछा भी नहीं गया है। नेक्स्ट पॉइंट था जॉन लॉक, जिन्होंने कि राजा के दैवी और निरंकुश अधिकार का खंडन किया था, उनका पुस्तक है टू ट्रीटाइजेज ऑफ गवर्नमेंट। इसके बाद एक और बुक है the spirit of the laws करके था, जिसने जिस किसने तो मॉन्टेस्क्यू ने लिखा था। मॉन्टेस्क्यू का एक पुस्तक है the spirit of the laws. इसके अंदर सरकार के बारे में बताया गया है कि सरकार का तीन विभाजन होना चाहिए, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। ठीक है, यहाँ तक। अब आइए इस पॉइंट को देखिए, समझिए। क्रांति की शुरुआत। फ्रांसीसी सम्राट लुई सोलहवें ने, डेट था पाँच मई सत्रह सौ नवासी, इस डेट को नए करों के प्रस्ताव के अनुमोदन के लिए स्टेट्स जनरल की बैठक बुलाई थी। अब यहाँ पे दिया हुआ शायद नहीं है, आगे देखते हैं, अगर मिल गया तो ठीक है, नहीं तो एक और डेटा आप सुन लीजिए। डेढ़ सौ वर्षों के बाद ये वाला मीटिंग बुलाया गया था। अब अगर इसमें आप डेढ़ सौ साल घटाएंगे कितना आएगा बताइए, सही है ना? हाँ लगता तो सही है, सोलह सौ तब उनचास हो जाता है। डेढ़ सौ वर्षों के बाद ये मीटिंग बुलाई गई थी। ठीक है, अगर यह पूछ लिया जाए तो बता दीजिएगा, वैसे पूछेगा नहीं शायद। पाँच मई सत्रह सौ नवासी को नए करों के प्रस्ताव के अनुमोदन के लिए स्टेट्स जनरल की बैठक बुलाई गई। मतलब जो तीन वर्ग अभी आपको बताया गया था, तीनों को बुलाया गया था। पहले और दूसरे स्टेट्स ने इस बैठक में अपने तीन सौ तीन सौ प्रतिनिधियों भेजे, जो आमने सामने की कतारों में बिठाए गए। तीसरे स्टेट्स के 600 प्रतिनिधि उनके पीछे खड़े कर दिए गए।
किसानों, ये पॉइंट याद रख लीजिएगा, तीन सौ तीन सौ दोनों का था और तीसरा स्टेट से छः सौ था पॉइंट, वो प्रतिनिधि था। किसानों, औरतों एवं कारीगरों का सभा में प्रवेश वर्जित था। फिर भी लगभग चालीस हजार पत्रों के माध्यम से उनकी शिकायतें एवं मांगों की सूची बनाई गई। कितना पत्र? चालीस हजार। स्टेट्स जनरल के नियमों के अनुसार प्रत्येक वर्ग का एक मत देने का अधिकार था। इस बार भी लुई सोलहवें इसी प्रथा का पालन करने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ था। ठीक है, सभी का मतलब एक वोट मान लिया गया था, सबका मिलाकर एक ही वोट बस था। परंतु तीसरे वर्ग के प्रतिनिधियों ने मांग रखी कि अब की बार पूरी सभा के द्वारा मतदान कराया जाना चाहिए, जिसमें प्रत्येक सदस्य को, ध्यान दें, प्रत्येक सदस्य को एक मत देने का अधिकार हो। नेक्स्ट पॉइंट पर आइए। यह एक लोकतांत्रिक सिद्धांत था जिसे मिसाल के तौर पर रूसो ने अपनी पुस्तक द सोशल कॉन्ट्रैक्ट में प्रस्तुत किया है। यह जो पॉइंट है social contract, the social contract Rousseau के द्वारा लिखा गया है। काफ़ी ज़्यादा चर्चित पुस्तक है, आपके हर एक एग्जाम में आपने यहाँ पर देख लिया होगा, यहाँ से सवाल पूछा ही जाता है। अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण तिथि है, इसे आपको याद करना पड़ेगा। सत्रह सौ चौहत्तर में क्या होता है, लुई सोलहवां फ्रांस का राजा बनता है। सरकारी खजाना खाली हो चुका है और प्राचीन राजतंत्र के समाज में असंतोष गहराता जा रहा था। फिर आता है सत्रह सौ नवासी का समय, स्टेट्स जनरल का आह्वान हुआ। तीसरे स्टेट्स नेशनल असेंबली का गठन करता है। बास्तिल पर हमला होता है। देहात यानी कि गांव वगैरह का जो एरिया था वहाँ पर किसानों का विद्रोह होता है। सत्रह सौ इक्यानवे में सम्राट की शक्तियों पर अंकुश लगाने और सभी मनुष्यों को मूलभूत अधिकार प्रदान करने के लिए संविधान बनाया जाता है। अब मेन मेन पॉइंट को समझिए। सत्रह सौ चौहत्तर में लुई सोलहवां फ्रांस का राजा बना। सत्रह सौ नवासी में स्टेट्स जनरल का मीटिंग हुआ था। सत्रह सौ इक्यानवे में सम्राट की शक्ति पर रोक लगाने के लिए और नॉर्मली कहिए कि संविधान बनकर तैयार हुआ था। कब पूछा जाएगा? सत्रह सौ इक्यानवे। आप ध्यान रखिएगा इस बात को, आप जब सेट लगाएंगे ना तो इक्यानवे, नब्बे, बिरानवे, तिरानवे जब ऑप्शन में आएगा ना तब पता चलेगा कि इसका मायने क्या था। इसीलिए कहा जा रहा है थोड़ा ध्यान से अच्छे से याद कर लीजिए। देखिए सत्रह सौ बिरानवे तिरानवे में फ्रांस क्या होता है, गणराज्य बनता है। पूछा जाए फ्रांस गणराज्य कब बना था तो आपको सत्रह सौ बिरानवे तिरानवे बताना है। सिर काट करके राजा को मारा गया था। जेकोबिन गणराज्य का पतन हुआ था। फ्रांस पर डायरेक्टरी का शासन स्टार्ट होता है।
आठ मई 1804 को नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बनता है, यूरोप के विशाल भूभाग पर कब्जा कर लेता है। और 1815 में क्या होता है तो वाटरलू में नेपोलियन की हार होती है। इस पॉइंट को भी आप याद कर लीजिए। नेशनल असेंबली ने सन सत्रह सौ इक्यानवे में संविधान का प्रारूप पूरा कर लिया था। ध्यान दें, नेशनल असेंबली के द्वारा सत्रह सौ इक्यानवे में ना संविधान का प्रारूप पूरा कर लिया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था तो सम्राट की शक्तियों को सीमित करना था। ठीक है, अब देखिए, जैकोबिन को सौ कुलात के नाम से भी जाना गया था, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है बिना घुटने वाला। ठीक है, बिना घुटने वाला आपको ध्यान रखना होगा। सौ कुलात पुरुष जो थे लाल रंग की टोपी भी पहनते थे, जो स्वतंत्रता का प्रतीक हुआ करता था। यहाँ से सवाल पूछा जाता है, पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि जो सौ कुलात थे फ्रांस की क्रांति में जो लोग थे, स्वतंत्रता सेनानी थे, वे किस तरह का टोपी पहनते थे। ऑप्शन में आपका लाल, काला, गुलाबी दे दिया जाएगा, फिर वहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना है आपको। ठीक है, तो लाल रंग की टोपी पहना करते थे। यहाँ पे कुछ डेटा मतलब वो बताया गया है किस तरीके से काम चलता था। तो यहाँ पे क्या क्या मेन पॉइंट है वह समझिए। निर्वाचन में टोटल पचास हज़ार पुरुष थे। ये पचास हज़ार पुरुष, जैसे कि हमारे भारत में, प्यारे भारत में क्या होता है कि हम लोग वोट डालते हैं, लगभग नब्बे पंचानवे करोड़ के आसपास जनसंख्या है, तो वहाँ पे निर्वाचन में पचास हज़ार ऐसे पुरुष थे जिनको कि वोटर आईडी कार्ड का ये दिया गया था। ये सभी लोग टोटल सात सौ पैंतालीस सांसद वगैरह को चुनते थे। जैसे हम लोग सांसद चुनते हैं, विधायक चुनते हैं ना, तो सात सौ पैंतालीस सदस्य को चुनते थे। ये लोग क्या करते थे, एक तरह से कार्यपालिका का चुनाव, इधर मंत्री का चुनाव है। और आप ऐसे देखिए, चलिए एक बात ये तो यहाँ पे एक पॉइंट ये, एक ये ध्यान रखना है। तीसरा पॉइंट क्या ध्यान रखना है समझिए, बहुत ज़्यादा नहीं होता है, क्रिटिकल नहीं करना चाह रहे हैं, इसीलिए जो मेन मेन पॉइंट है, टू the point है, वो आपको बताया जा रहा है। सक्रिय नागरिक में मताधिकार प्राप्त लोग थे। सक्रिय नागरिक किसे कहा जाता था? जो लोग मतदान देते थे। निष्क्रिय किसे कहते थे? जो वोट नहीं डाल पाते थे। अब वोट क्यों नहीं डालते थे, अब वोट डालने का क्या टर्म एंड कंडीशन था, वो भी अभी आपको बता देते हैं। देखिए, सक्रिय नागरिक में मतदान करने वाले लोग थे दो दशमलव सात करोड़ की जनसंख्या के लगभग चालीस लाख लोग, आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। निष्क्रिय पुरुष में मताधिकार प्राप्त नहीं था। लगभग तीस लाख पुरुष, महिला, बच्चे और पच्चीस वर्ष से कम उम्र के व्यक्तियों को मताधिकार का जो है ना वो नहीं दिया जाता था। इसमें एक पॉइंट और देना चाहिए था, नहीं दिया गया है। तीन दिन का जो भी लोग लेबर, जो तीन दिन का जो अपना इनकम होता है ना, वो जो लोग चुका पाते थे वो लोग आते थे सक्रिय नागरिक में। ठीक है, तीन दिन का जो कहिए अपना कमाई को दे सकते थे टैक्स के रूप में, उनको सक्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया था। अब यहाँ पर आएंगे, एक क्रांतिकारी महिला है ओलंप दे गूज, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सवाल यहाँ से पूछा ही गया है, बहुत बार पूछा भी जाएगा आगे। ओलंप दे गूज क्रांतिकारी फ्रांस की राजनीतिक रूप में सक्रिय महिलाओं में सबसे महत्वपूर्ण थी। उन्होंने संविधान सभा तथा पुरुष एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र का विरोध किया, क्योंकि उसमें महिलाओं को मानव मात्र के मूलभूत अधिकारों से वंचित रखा गया था। फ्रांस की ये है क्रांतिकारी महिला, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा कहिए कि पावरफुल थी। इन्होंने ना सन सत्रह सौ इक्यानवे में, ध्यान दें सत्रह सौ इक्यानवे में किसने, ओलंप दे गूज ने महिला एवं नागरिक अधिकार घोषणा पत्र तैयार किया, जिसे महारानी और नेशनल असेंबली के सदस्यों के पास यह मांग करते हुए भेजा गया कि इस पर कार्रवाई की जाए। अब आइए दास प्रथा का उन्मूलन जो हुआ था, देखिए फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा के उन्मूलन जेकोबिन ने शासक ने शासन ने कहिए कि क्रांतिकारी सामाजिक सुधारों में से यह एक रहा था। फ्रांसीसी उपनिवेशों से अंतिम रूप से दास प्रथा का उन्मूलन 1848 में किया गया था। अब यहाँ पर एक नाम ध्यान रखिए, निग्रो। अफ्रीका में सहारा रेगिस्तान के दक्षिण में रहने वाले स्थानीय लोग थे निग्रो। आपने जरूर पढ़ा होगा इसके बारे में। यह अपमानजनक शब्द है जिसका कि अब प्रायः इस्तेमाल नहीं किया जाता है, ठीक है। अब आते हैं कुछ और पॉइंट है, देखते हैं इसे। देखिए, स्वतंत्रता और जनवादी जो अधिकार के विचार हैं वो फ्रांसीसी क्रांति की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थी। स्वतंत्रता और जनवादी अधिकारों के विचार फ्रांसीसी क्रांति की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थी। औपनिवेशिक समाजों ने संप्रभु राष्ट्र राज्य की स्थापना के अपने आंदोलनों में दासता से मुक्ति के विचार की नई परिभाषा दी थी। टीपू सुल्तान और राजा राम मोहन राय क्रांतिकारी जो है ये फ्रांस में उपजे विचारों से प्रेरणा लेने वाले दो ठोस उदाहरण हैं। आपको अगर ध्यान हो, आपने पढ़ा होगा शायद, टीपू सुल्तान भी जेकोबिन क्लब की सदस्यता लिए थे। क्या आपको याद है? आपने ध्यान दिया है? क्या सवाल आपके सामने से जरूर गुजरा होगा, यह पूछा भी जाता है। राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई थी। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व एसएसबी जो है, इसका नारा फ्रांसीसी क्रांति से लिया गया है, आपने यह भी पढ़ा है। देखिए, 1804 ईस्वी की नागरिक संहिता, जिसे आमतौर पर नेपोलियन की संहिता के नाम से जाना जाता है, इन्होंने जन्म पर आधारित विशेषाधिकार समाप्त कर, कर दिया था। ध्यान रखिएगा, कब? 1804 में नागरिक संहिता, जिसे आमतौर पर नेपोलियन की संहिता कहते हैं, कब समाप्त हुआ था? 1804 में।
यहाँ पर यह नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। समाजवाद शब्द का प्रथम जो है वो कौन था? रॉबर्ट ओवन ने सबसे पहले दिया था समाजवाद। अच्छा, आपको यह पता है कि जो ये जो सम्राट रॉबर्ट ओवन है ये कहाँ के हैं, किस देश के रहने वाले हैं? अगर आपको पता हो आप कमेंट करके बताइए रॉबर्ट ओवन किस देश के रहने वाले थे। आगे की किसी क्लास में आपको मिल जाएगा इसका जवाब, और अभी अगर आपको पता हो तो करिए कमेंट। नेक्स्ट पॉइंट, नेपोलियन को आधुनिक फ्रांस का जनक माना जाता है। नेपोलियन कोड को नेपोलियन ने अपने विजय अभियान से अधिक महत्वपूर्ण और अस्थायी बताया था। अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण तिथि है, इसे तो आपको खैर याद करना है इसमें तो देखिए सत्रह सौ संतानवे, सत्रह सौ संतानवे में नेपोलियन का इटली पर हमला होता है। नेपोलियाई युद्धों की युद्धों की शुरुआत होती है सत्रह सौ संतानवे में। अठारह सौ चौदह और पंद्रह में नेपोलियन का पतन हुआ, वियना शांति संधि होता है। 1821 में यूनानी स्वतंत्रता के लिए संघर्ष स्टार्ट होता है। 1848 में फ्रांस में क्रांति, आर्थिक परेशानियों से ग्रस्त कारीगर, औद्योगिक मजदूर और किसानों की बगावत, मध्य वर्ग संविधान और प्रति प्रतिनिधित्वात्मक सरकार के गठन की मांग करता है। इतालवी, जर्मन, मैग्यार, पोलिश, चेक ये सभी राष्ट्र राज्यों की मांग करते हैं। अठारह सौ उनसठ से लेकर के 1870 के समय में इटली का एकीकरण होता है। अठारह सौ छियासठ से इकहत्तर के समय में जर्मनी का एकीकरण होता है। 1905 में हैब्सबर्ग और ऑटोमन साम्राज्यों में स्लाव राष्ट्रवाद मजबूत होता है, ध्यान रखिएगा। आशा है कि पॉइंट नंबर जो फर्स्ट आपका दिया गया था फ्रांस की क्रांति, इसे आपने अच्छे से देखा और समझ लिया। अब आते हैं यूरोप में साम्राज्य, साम्राज्यवाद पर आते हैं, ठीक है, समाजवाद पर आते हैं। यूरोप में समाजवाद होता है, समझते हैं इसे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर आएंगे रूस की क्रांति पर। अरे भाई साहब ये क्या हुआ बताइए, देखिए दे दिया गया है यहाँ पे रॉबर्ट ओवन है ना, समाजवाद शब्द दिए थे। अब आगे तो हम लोग पढ़ने ही वाले हैं इसके बारे में ना, यूरोप पे जब समाजवाद पर आ गए तो ये तो पढ़ना ही है। लीजिए देख लीजिए क्या है सही जवाब। इंग्लैंड के, कहाँ के थे? इंग्लैंड के थे ये भाई साहब। इंग्लैंड के जाने माने उद्योगपति रॉबर्ट ओवन सत्रह सौ इकहत्तर में जन्म होता है, अठारह सौ अंठावन में इनकी मृत्यु होती है। इन्होंने इंडियाना, यहाँ पे इंडियाना लिखा हुआ है, इंडियाना जो कि अमेरिका में था, समझिएगा, में नया समन्वय यानी कि न्यू हार्मनी के नाम से एक नए तरह के समुदाय की रचना का प्रयास किया था।
सवाल पूछा जाता है, न्यू हार्मनी किससे जुड़ा हुआ है? रॉबर्ट ओवन से जुड़ा हुआ है। फ्रांस में लुई ब्लांक 1811 में जन्म होता है, बयासी में मृत्यु होती है। फ्रांस में लुई ब्लांक चाहते थे कि सरकार पूंजीवादी उद्यमों की जगह सामूहिक उद्यम को बढ़ावा दे। कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव ऐसे लोगों के समूह थे जो मिलकर के चीज़ें बनाते थे और मुनाफे को प्रत्येक सदस्य के द्वारा किए गए काम के हिसाब से आपस में बांट लिया जाता था। मतलब हर सदस्य को पैसा मिलता था बराबर, काम करने वाले मजदूर को। ऐसा नहीं कि कोई एक मालिक होगा उसके अंदर मजदूर काम करेंगे, जो भी इनकम आएगा मालिक रख लेंगे और जो वेतन होता है वो जो काम करने वाले कारीगर हैं उनको दे दिया जाएगा। वैसा सिस्टम नहीं था। मालिक को भूल जाइए, सारे में बंटता था पैसा, ये सिस्टम था। ठीक है, कौन? तो फ्रांस में, फ्रांस में लुई ब्लांक चाहते थे ऐसा। अब आइए कार्ल मार्क्स पर, 1818 से 33 तक समझिए, और फ्रेडरिक एंजल्स, इन दोनों ने मिलकर के काफ़ी सारे अच्छे अच्छे काम किए। कार्ल मार्क्स का विचार था कि औद्योगिक समाज पूंजीवादी समाज है, फैक्ट्रियों में लगी पूंजी पर पूंजीपतियों का स्वामित्व है और पूंजीपतियों का मुनाफा मजदूरों की मेहनत से पैदा होता है। ये किसका? तो कार्ल मार्क्स का ये विचार था। मार्क्स का निष्कर्ष था कि जब तक निजी संपत्ति, निजी पूंजीपतियां इस तरह के मुनाफे का संचय करते जाएंगे तब तक मजदूरों की स्थिति में सुधार नहीं आएगी। किसका मानना था? कार्ल मार्क्स का। क्या कहना था? कि जब तक निजी पूंजीपति यानी कि जो प्राइवेट सेक्टर के हेड होते हैं वो इस तरह के मुनाफे का संचय मतलब मुनाफा अपने पास रखते जाएंगे तब तक क्या होगा, मजदूरों की स्थिति में सुधार नहीं हो सकता है। समाज में परिवर्तन के समर्थकों में से एक समूह उदारवादियों का था। उदारवादी ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिससे सभी धर्मों को बराबर का सम्मान और जगह मिल सके। इसके विपरीत रेडिकल समूह के लोग ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश की आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो। इनमें से बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के समर्थक भी थे। यूरोप में 1815 में जिस तरह की सरकारें बनी उनसे छुटकारा पाने के लिए कुछ राष्ट्रवादी, उदारवादी और रेडिकल आंदोलन आंदोलनकारी के पक्ष में आ गए थे। ठीक है, 1815 के बाद इटली के राष्ट्रवादी, नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दें, गिसेप्पे मैजिनी। 1815 के बाद इटली के राष्ट्रवादी जो थे मैजिनी, इन्होंने यही लक्ष्य प्राप्त करने के लिए अपने समर्थकों के साथ मिलकर राजा के खिलाफ साजिश रची। भारत सहित दुनिया भर के राष्ट्रवादी उनकी रचनाओं को पढ़ा करते थे। किसके? तो मैजिनी के।
राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद, समझिए। वर्ष 1871 में, वर्ष 1871 के बाद यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का स्रोत बाल्कन क्षेत्र था। इस क्षेत्र में भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी। इसमें आधुनिक रोमानिया, बुल्गारिया, अल्बानिया, यूनान, मैसो मैसिडोनिया, क्रोएशिया, बोस्निया हर्जेगो जो बोस्निया हर्जेगोविना है, साथ ही साथ स्लोवेनिया, सर्बिया और मॉन्टीनिग्रो, ये सभी शामिल थे। क्षेत्र के निवासियों को आमतौर पर स्लाव कर, कह करके पुकारा जाता था। आशा है कि यूरोप में साम्राज्यवाद का कुछ मेन मेन पॉइंट था जो आप समझ गए। अब आते हैं रूस के क्रांति पर, रूसी क्रांति पर। देखिए 1917 की अक्टूबर क्रांति के जरिए रूस की सत्ता पर समाजवादियों ने कब्जा कर लिया। फरवरी 1917 में राजशाही के पतन और अक्टूबर की घटनाओं को ही अक्टूबर क्रांति के नाम से जानते हैं। वर्ष 1914 में रूस और उसके पूरे साम्राज्य पर जार निकोलस सेकेंड का शासन था। मास्को के आसपास पड़ने वाले भूक्षेत्र के अलावा आज का Finland, Latvia, Lithuania, Estonia, Poland, Ukraine और बेलारूस के कुछ हिस्से रूसी साम्राज्य के अंग में थे। बीसवीं सदी की शुरुआत में रूस की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा खेती-बाड़ी से जुड़ा हुआ था। समझ रहे हैं पॉइंट को। नेक्स्ट देखिए, रूसी साम्राज्य का लगभग पचासी प्रतिशत जनता आजीविका के लिए खेती पर ही निर्भर थी। कहाँ की? रूस की। कितनी? पचासी परसेंट। वर्ष उन्नीस सौ चौदह में फैक्ट्री मजदूरों में औरतों की संख्या इकतीस प्रतिशत थी, लेकिन उन्हें पुरुष मजदूर के मुकाबले कम वेतन मिलता था। कब? 1914 में। इकतीस प्रतिशत याद रख लीजिएगा। मार्क्स के विचार को मानने वाले समाजवादियों ने अठारह सौ अंठानवे में Russian Social Democratic Workers Party का गठन किया था। ध्यान दें, मार्क्स के विचारों को मानने वाले समाजवादियों ने अठारह सौ अंठानवे में Russian Social Democratic Workers Party के नाम से एक संगठन का निर्माण किया था। उन्नीसवीं सदी के आखिर में रूस के ग्रामीण इलाकों में समाजवादी काफ़ी सक्रिय रहे। उन्नीसवीं सदी के आखिर में, ठीक है, रूस के ग्रामीण इलाका में समाजवादी लोग काफ़ी एक्टिव रहे थे।
सामाजिक लोकतांत्रिक खेमा समाजवादी क्रांतिकारियों से सहमत नहीं था। अब देखिए मेन पॉइंट यहाँ पर समझना है आपको कि वर्ष 1905 की क्रांति, यह रूस की एक निरंकुश राजशाही था। वर्ष 1905 की क्रांति के दौरान उन्होंने संविधान की रचना के लिए सोशल डेमोक्रेट और समाजवादी क्रांतिकारियों को साथ लेकर किसानों और मजदूरों के बीच में काफ़ी काम किया। रूसी साम्राज्य के तहत उन्हें राष्ट्रवादियों, जैसे पोलैंड में हुआ था उसी तरह से कह रहा है, और इस्लाम के आधुनिकीकरण के समर्थक का भी समर्थन मिला था, जिसे समर्थक जो थे उसे क्या कहा जाता था, जदीदियों, ठीक है, इनका भी समर्थन मिला था। फरवरी 1917 में राजशाही को गद्दी से हटाने वाली क्रांति का जो झंडा है उसे आप पेट्रोग्राद, जिसे पेट्रोग्रेड के भी नाम से जानते हो, इन्होंने जो जनता थे उन्होंने अपने हाथ में इसे ले लिया था फरवरी 1917 में। क्या कह रहे हैं कि राजशाही को गद्दी से हटाने के लिए क्रांति का झंडा अपने हाथों में ले लिया। झंडा किसको, झंडा मतलब पेट्रोग्रेड के बारे में कहा जा रहा है, पेट्रोग्रेड की जनता ने हाथों में लिया था। अप्रैल 1917 में बोल्शेविकों का निर्वासन नेता, निर्वासित जो नेता था, नाम था व्लादिमीर लेनिन, ये रूस लौट आए। अप्रैल 1917 में बोल्शेविकों के जो नेता थे लेनिन, ये रूस लौट आए। लेनिन के नेतृत्व में बोल्शेविक 1914 से ही युद्ध का विरोध कर रहे थे। कब से? 1914 से कर रहे थे, 17 में फिर लौट के वापस आए। अब उनका कहना था क्या कि अब अब सोवियतों को सत्ता अपने हाथों में ले लेनी चाहिए। किसका कहना था ये बात? लेनिन का। लेनिन ने बयान दिया कि युद्ध समाप्त किया जाए, सारी जमीन किसानों के हवाले की जाए और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। यह सवाल बहुत बार पूछा गया है, यह पॉइंट से सवाल बहुत बार आया है। जब 1914 से लेकर के 1918 तक युद्ध हो रहा था ना, तो उसी वक्त से कह रहे थे कि भाई युद्ध का विरोध करो, युद्ध में नहीं पड़ना है, लेकिन युद्ध में चला गया इनका देश। लेनिन क्या कहे, तीन मांग सबसे ज़्यादा इसका कहिए कि इम्पोर्टेंट रहा है। कौन कौन सा? तो सबसे पहला, युद्ध समाप्त हो, सारी जमीन किसानों के हवाले की जाए और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। इन तीन मांगों को लेनिन की अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है। आपसे पूछा जाता है अप्रैल थीसिस क्या है, तो तीन मांग लेनिन का था, उसी को अप्रैल थीसिस कहा गया है। 16 अक्टूबर 1917 को लेनिन ने पेत्रोग्राद सोवियत और बोल्शेविक पार्टी को सत्ता पर कब्जा करने के लिए राजी कर लिया था। सत्ता पर कब्जे के लिए लियोन ट्रॉट्स्की, इनको इनके नेतृत्व में सोवियत की ओर से एक सैनिक क्रांतिकारी समिति का गठन किया गया था। ठीक है, इस बात का खुलासा नहीं किया गया कि यह योजना यह जो योजना है इसको किस दिन लागू किया जाएगा यह भी आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पर देखिए, इस जो पॉइंट है इस पॉइंट को आप क्या करिए, याद कर लीजिए। स्क्रीनशॉट सबसे पहले लेकर रख लीजिए आप। रूस में समाजवाद पर बहस 1850 से 80 तक चला। Russian social democratic workers party की स्थापना कब हुई थी? अठारह में। खूनी रविवार, जिसे आप 1905 की क्रांति कहते हो, 1905 में हुआ था। जार निकोलस सेकेंड के द्वारा पदत्याग किया गया था कब? तो 2 मार्च 1917 को। पेत्रोग्राद में बोल्शेविक विद्रोह कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1917 को। गृह युद्ध हुआ था 1918 से 20 तक। कॉमिंटर्स का जो गठन है 1919 में हुआ। सामूहिकरण की जो शुरुआत होता है ये 1929 में होता है। ठीक है, क्या करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और इसे याद कर लीजिए, यहाँ से सवाल पूछा जाएगा। अब देखिए अक्टूबर के बाद क्या बदला, अक्टूबर क्रांति के बाद क्या क्या हुआ था, अक्टूबर के बाद क्या हुआ था, ये आपको देखना है। देखिए बोल्शेविक बोल्शेविक निजी संपत्ति की व्यवस्था के पूरी तरह खिलाफ थे। ज़्यादातर उद्योगों और बैंकों को नवंबर 1917 में ही राष्ट्रीयकरण किया जा चुका था। उनका स्वामित्व और प्रबंधन सरकार के नियंत्रण में आ चुका था। सेकेंड देखिए, बोल्शेविक पार्टी का नाम बदल करके रूसी कम्युनिस्ट पार्टी, जिसे आप बोल्शेविक मानते हो, ये रख दिया गया था। नवंबर 1917 में बोल्शेविकों ने संविधान सभा के लिए चुनाव कराए, लेकिन इन चुनावों में उन्हें बहुमत नहीं मिल पाया। जनवरी 1918 में असेंबली ने बोल्शेविक के प्रस्तावों को खारिज कर दिया और लेनिन ने असेंबली को बर्खास्त कर दिया। ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को भी। ज़्यादातर गैर रूसी राष्ट्रवादियों को सोवियत संघ जो है, यानी कि दिसंबर 1922 में रूसी साम्राज्य में से बोल्शेविकों के द्वारा स्थापित किया गया राज्य के अंतर्गत राजनीतिक स्वायत्तता दे दी गई। वर्ष 1927-28 के आसपास रूस के शहरों में अनाज की भारी संकट पैदा हो गई थी। 1927-28 के आसपास सरकार ने अनाज की कीमत की दर दर जो है वो तय की तर कर दी गई थी। 1930 से 33 तक की खराब फसल के बाद तो सोवियत इतिहास का सबसे बड़ा अकाल पड़ा, जिसमें 40 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे। 1930 से 33 तक अकाल में 40 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे, ध्यान रखेंगे। अब आइए रूसी क्रांति और सोवियत संघ का प्रभाव देखिए। सोवियत संघ के अलावा भी बहुत सारे देशों ने प्रतिनिधियों के कॉन्फ्रेंस प्रतिनिधियों ने conference of the people of the east, जिसे आप सितंबर 1920 में हुआ था जानते हो, और बोल्शेविकों के द्वारा बनाए गए कॉमिंटर्न यानी कि बोल्शेविक समर्थन समाजवादी पार्टियों का अंतर्राष्ट्रीय महासंघ कहा गया था, इसमें हिस्सा लिया गया था। देखिए फिर से इस पॉइंट को देखिए, सोवियत संघ के अलावा भी बहुत सारे देशों के प्रतिनिधियों ने conference of the people of the east और बोल्शेविकों के द्वारा बनाए गए जो कॉमिंटियर्स था, जिसका कि मतलब होता था बोल्शेविक समर्थन, बोल्शेविक समर्थक समाजवादी पार्टी का अंतर्राष्ट्रीय महासंघ, ये सभी हिस्सा लिए थे। ठीक है, अब यहाँ पर ये सवाल जो है कंफ्यूज करते हैं, बहुत कंफ्यूज करता है बहुत सारे लोगों को। मित्र राष्ट्र, मित्र राष्ट्र का नेतृत्व शुरू में ब्रिटेन और फ्रांस के हाथों में था। वर्ष 1941 में सोवियत संघ और अमेरिका भी इस गठबंधन में शामिल हो गए। उन्होंने धुरी राष्ट्र यानी कि जर्मनी, इटली और जापान का मिलकर सामना किया। अब यहाँ पर इस पॉइंट को समझिए, क्या समझना है। सबसे पहले ये समझिए कि धुरी राष्ट्र में कौन-कौन से देश थे। तो धुरी शक्ति में कौन-कौन थे? जर्मनी, इटली और जापान। और मित्र राष्ट्र का नेतृत्व किसने किया? तो ब्रिटेन और फ्रांस के हाथों में था ये। याद रखिएगा, धुरी राष्ट्र से सवाल पूछा गया है, देश का नाम दिया जाएगा, कंफ्यूज वहां पे करेंगे आप। जो भी लोग फर्स्ट टाइम सेकंड टाइम देख रहे हैं उनके लिए कहा जा रहा है, जिनको पहले से पकड़ है तो वो तो खैर क्या उनके लिए कंफ्यूजन। दूसरे विश्व युद्ध के साय में जर्मनी ने जन जनसंहार शुरू कर दिया, जिसके तहत यूरोप में रहने वाले कुछ खास नस्ल के लोगों को सामूहिक रूप से मारा जाने लगा था। इस युद्ध में मारे गए लोगों में 60 लाख यहूदी, 2 लाख जिप्सी और 10 लाख पोलैंड के नागरिक थे। साथ ही मानसिक व शारीरिक शारीरिक रूप से अपंग घोषित किए गए सत्तर हजार जर्मन नागरिक भी मार डाले गए। खतरनाक है ये बात, ध्यान रखिएगा। ये इस युद्ध में मारे गए लोग में 60 लाख यहूदी, 2 लाख जिप्सी, 10 लाख पोलैंड के नागरिक थे। साथ ही मानसिक व शारीरिक शारीरिक रूप से अपंग घोषित किए गए सत्तर हजार जर्मन नागरिक भी मारे गए थे, इसमें मार डाले गए थे, इसे समझिए। अब आइए इटली और जर्मनी के एकीकरण को समझिए, और यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट अब आपका शुरू हो रहा है। काफ़ी मतलब काफ़ी ज़्यादा, सारे पॉइंट तो इम्पोर्टेंट हैं ही। 1834 में प्रसा की पहल पर एक शुल्क संघ, नाम है जॉलवेराइन, सब स्थापित किया गया, जिसमें अधिकांश जर्मन राज्य शामिल हो गए। इस संघ ने शुल्क अवरोधों को समाप्त कर दिया और मुद्राओं की संख्याओं को दो कर दी जो उससे पहले तीस से ऊपर थी।
समझ गए क्या कह रहा है? इस संघ के द्वारा ना बस दो तरह का टैक्स स्टार्ट किया गया, उससे पहले तीस से ऊपर तरह का तीस से ज़्यादा टैक्स देना होता था। वर्ष 1815 में ब्रिटेन, रूस, प्रसा और ऑस्ट्रिया जैसी यूरोपीय शक्तियां जिन्होंने मिलकर नेपोलियन को हराया था, इसके प्रतिनिधि यूरोप के लिए एक समझौता तैयार करने के समर्थन में वियना आ गए थे। इस सम्मेलन की मेजबानी ऑस्ट्रिया के चांसलर ड्यूक मेटरनिख ने किया था। ध्यान रखिए, इसमें प्रतिनिधियों ने 1815 की वियना संधि तैयार की, जिसका उद्देश्य उन कई सारे बदलावों को खत्म करना था जो नेपोलियाई युद्ध के दौरान में हुए थे। ज्यूसेपी मैत्सिनी, जिसे आप जोसेफ मैजनी कहते हो, इसका जन्म पूछा जाता है 1807 में जेनेवा में हुआ था और वह कार्बोनरी के गुप्त संगठन का सदस्य बन गया था। पूछा जाता है कि मेजनी जो है कौन से संगठन से जुड़े थे? तो कार्बोनरी गुप्त संगठन से ये जुड़े थे। 24 साल की युवा अवस्था में लिगुरिया में क्रांति करने के लिए उसे बहिष्कृत कर दिया गया। किसे? मैजनी को। तत्पश्चात उसने दो और भूमिगत संगठनों की स्थापना की। पहला था मोरसेई में यंग इटली 1831 में, दूसरा था बर्न में यंग यूरोप 1834 में, जिसके सदस्य पोलैंड, फ्रांस, इटली और जर्मन राज्यों के जर्मन राज्यों में समान विचार रखने वाले युवा नेता हुआ करते थे। मैजनी का जो विश्वास है वो क्या था? ईश्वर की मर्जी के अनुसार राष्ट्र ही मनुष्यों की प्राकृतिक इकाई थी। कि किसका कहना था? मेजनी का कहना था। देखिए, मेटरनिख जो थे इन्होंने एक बार यह टिप्पणी दी और काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप्पणी है, पूछा गया एग्जाम में, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। किसका ये कथन है? मेटरनिख का है। बहुत बार पूछा गया है, याद कर लीजिए इसे। यूरोप में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की प्रगति से यूनानियों की आज़ादी के लिए संघर्ष 1821 में आरंभ हो गया। देखिए, कवि कलाकार ने क्या किए? यूनान को यूरोपीय सभ्यता का पालना बता करके प्रशंसा की और एक मुस्लिम साम्राज्य के विरुद्ध यूनान के संघर्ष के लिए जनमत जुटाए। अंग्रेजी कवि नाम है लॉर्ड बायरन, इन्होंने धन इकट्ठा किया और बाद में युद्ध में भी लड़ने गए। वहाँ पर 1824 में बुखार से उनकी मृत्यु हो गई। 1832 में कस्तुनतुनिया की संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र की मान्यता दी। सवाल बनेगा यहाँ पर, कौन से संधि ने यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र का मान्यता प्रदान किया था? तो वर्ष 1832 में कस्तुनिया, कस्तुनतुनिया की संधि, संधि पूछा जाता है आपके एग्जाम में, इसे याद रखिएगा। जनवरी 1871 में वर्साय में हुए एक समारोह में प्रसा के राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट घोषित किया गया। जनवरी अठारह सौ इकहत्तर, एटीन सेवेंटी वन में वर्साय में एक समारोह हुआ। समारोह में प्रसा के राजा थे राजा विलियम प्रथम, इनको जर्मनी का सम्राट बना दिया गया। जर्मनी की तरह इटली में भी राजनीतिक विखंडन का एक लंबा इतिहास था। 19वीं सदी के मध्य इटली सात राज्यों में बटा हुआ था, जिनमें से केवल एक सार्डिनिया पीडमोंट में एक इतालवी राजघराने का राजघराने का शासन हुआ करता था। 1830 के दशक में ज्यूसेपे मैत्सिनी, किसका नाम था? तो मैजनी का। मैजनी ने एकीकृत इतालवी गणराज्य के लिए एक सुविचारित कार्यक्रम प्रस्तुत करने की कोशिश की थी। 1831 और 48 में क्रांतिकारी विद्रोहों की असफलता से युद्ध के जरिए इतालवी राज्यों को जोड़ने की जिम्मेदारी सार्डिनिया पीडमोंट के शासक विक्टर एमेनुएल द्वितीय पर आ गई थी। फ्रांस से सार्डिनिया पीडमोंट की एक चतुर कूटनीतिक संधि, जिसके पीछे काउंट कावूर का हाथ था, इससे सार्डिनिया पीडमोंट यानी कि अठारह सौ उनसठ में ऑस्ट्रियाई बलों में बलों को हराने में कामयाब हो गई थी। वर्ष 1861 में इमैनुएल द्वितीय को एकीकृत इटली का इटली का राजा घोषित किया गया। इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच में एक्ट ऑफ यूनियन 1707 से United Kingdom of Great Britain का गठन होता है। वर्ष 1801 में आयरलैंड को बलपूर्वक यूनाइटेड किंगडम में शामिल कर लिया गया था, इसे भी ध्यान रखिएगा। अब आइए वाइमर गणराज्य के बारे में समझिए। वाइमर जो गणराज्य है इसका जन्म हुआ था, समझते हैं। बीसवीं शताब्दी के शुरुआती सालों में बीसवीं शताब्दी के शुरुआती सालों में जर्मनी का एक ताक, जर्मनी एक ताकतवर साम्राज्य बना। उसने ऑस्ट्रियाई साम्राज्य के साथ मिलकर मित्र राष्ट्र में इंग्लैंड, फ्रांस और रूस थे, इनके खिलाफ पहला विश्व युद्ध स्टार्ट कर दिया था। कब से कब तक चला था आप जानते हो। फ्रांस और बेल्जियम पर कब्जा करने कर, कब्जा करके जर्मनी ने शुरुआत में तो सफलताएं हासिल की, लेकिन 1917 में जब अमेरिका भी मित्र राष्ट्रों में शामिल हो गया तो इस खेमे को काफ़ी ताकत मिली और आखिरकार नवंबर 1918 में उन्होंने केंद्रीय शक्तियों को हराने के बाद जर्मनी को भी घुटने के बल पर ला दिया था। यहाँ पर समझिएगा एक दो पॉइंट।
सवाल आपसे पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है, अमेरिका कब शामिल हुआ था? 1917 में शामिल हुआ था। किस चीज़ में? तो मित्र राष्ट्र के तरफ से, जिसमें कि इंग्लैंड, फ्रांस और रूस थे। ठीक है, यहाँ से सवाल बनता है, अमेरिका कब शामिल हुआ? 1917 में। क्यों हुआ था शामिल? क्योंकि एक जहाज था जिस पर कि अमेरिका के कुछ लोग जा रहे थे, जर्मनी ने उसे डुबा दिया था, डुबो दिया था पानी में। एक बार क्या हुआ ना, बहुत पहले एक क्लास, बहुत पहले की बात है, एक क्लास दिए थे जिसमें कि एक सवाल ये भी था कि डुबा दिया गया था। तो किसी एक मित्र का कमेंट था कि सर कैसे तो था, डुबा दिया गया था, मतलब उन्होंने पूछा था पानी में डुबा दिया या ऊपर में उसको उड़ा दिया। मतलब कहने का ये सेंस है कि डुबोने का मतलब पानी में डुबोना होता है ना, तो हवा में थोड़ा ना उड़ाना होता है। बहुत पहले की बात है, लगता है कि एक डेढ़ साल पहले की ये बात है, किसी एक वीडियो पे किसी ने कमेंट किए थे। देखिए यह वाला पॉइंट काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, फिर से कहा जा रहा है, इसे आप याद कर लीजिए। थोड़ा सा टाइम इसीलिए दिया जा रहा है, इंग्लैंड, फ्रांस और जो रूस है इसके बारे में याद करिए। यहाँ पर याद करिए 1917 में अमेरिका भी मित्र राष्ट्र में शामिल हो गया था इसमें। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट पॉइंट पे। नवंबर 1918 में केंद्रीय शक्ति को हराने के बाद जर्मनी को भी घुटने के बल पर ला दिया गया था। वार क्रिमिनल भी कहा जाता था किसी को, अगर आपको ध्यान हो तो। राजनीतिक रेडिकलवादी विचारों को 1923 के आर्थिक संकट से और बल मिल गया था। आखिरकार 1923 में जर्मनी ने कर्ज और हर्जाना चुकाने से इनकार कर दिया। इसके जवाब में फ्रांसीसियों ने जर्मनी के मुख्य औद्योगिक इलाके जो रूर था, रूर पर कब्जा कर लिया। यह जर्मनी के विशाल कोयला भंडारों वाला एक इलाका हुआ करता था। वर्ष 1924 से 1928 तक जर्मनी में कुछ स्थिरता रही। कब से कब तक? 24 से 28 तक। लेकिन यह स्थिरता मानो रेत के ढेर पर खड़ी थी, क्योंकि ना जर्मन निवेश और औद्योगिक गतिविधि में सुधार, सुधार जो है मुख्यतः अमेरिका से लिए गए अल्पकालीन कर्जों पर आश्रित था। जब 29 अक्टूबर 1929 को, कब? 29 अक्टूबर 1929 को वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज, जो कि शेयर बाजार है, इन्होंने एक मिनट रुकिए, देखिए अक्टूबर जो 29 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस है, इसको, इस डेट को वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज जो कि शेयर बाजार है, यहाँ पे धारा सही, अरे भाई साहब धारा सही होना है, ठीक है, धाराशायी हो गया तो जर्मनी को मिल रही मदद भी रातों रात क्या हो गई, बंद हो गई। अब उन्नीस सौ उनतीस से लेकर के बत्तीस तक अगले तीन सालों में अमेरिका की राष्ट्रीय जो यहाँ पे छूट रहा है क्या, आय, राष्ट्रीय आय है वह केवल आधी रह गई वर्ष उन्नीस सौ उनतीस से बत्तीस तक, यानी कि अगले तीन साल के बारे में कहा जा रहा है अमेरिका की राष्ट्रीय आय केवल आधी रह गई। आर्थिक संकट ने लोगों में गहरी बेचैनी और डर पैदा कर दिया। जैसे जैसे यहाँ पे क्या रहना है, देखिए इस पॉइंट पे एक चीज छूट रहा है क्या, मुद्रा। जैसे जैसे मुद्रा का अवमूल्यन होता जा रहा था, मध्यम वर्ग खास तौर से वेतनभोगी कर्मचारी साथ ही साथ और जो पेंशनधारी है इसकी बचत भी सिकुड़ती जा रही थी, यानी कम होती जा रही थी। समाज के इन तबकों को सर्वहाराकरण की भय सता रही थी। समाज के इन तबकों को किस चीज़ का, तो सर्वहाराकरण का भय क्या हो रहा था, सता रही थी, ध्यान रखेंगे। अब आते हैं हिटलर का जो <laughs> हिटलर का जो उदय होता है, हिटलर नहीं हिटलर का उदय, आते हैं हिटलर के उदय पर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, समझिएगा। वर्ष अठारह सौ नवासी में ऑस्ट्रिया में जन्मे हिटलर की युवावस्था बेहद गरीबी में गुजरी थी। हिटलर का जन्म कब हुआ? अठारह सौ नवासी में। कहाँ जन्म होता है? ऑस्ट्रिया में होता है। रोजी रोटी का कोई जरिया न होने के कारण पहले विश्व युद्ध की शुरुआत में उसने भी अपना नाम फौजी भर्ती के लिए लिखवा दिया था। फिर क्या होता है, भर्ती भर्ती के बाद उसने अग्रिम मोर्चे पर संदेशवाहक का काम किया, कारपोरल बना और बहादुरी के लिए उसे कुछ तमगे भी हासिल हुए थे। वर्साय की संधि ने तो उसे आग बबूला ही कर दिया था। वर्साय की संधि कब हुई थी? अभी आपको बताया गया था, ध्यान है। जब वर्साय का संधि होता है तो क्या होता है, ये हिटलर गुस्सा जाता है। वर्ष 1919 में उसने जर्मन वर्कर्स पार्टी नामक एक छोटे से समूह की सदस्यता ले ली।
जन्म कब होता है इनका? अठारह सौ नवासी में। उन्नीस सौ उन्नीस में क्या किए? जर्मन वर्कर्स पार्टी में शामिल हो जाते हैं। धीरे धीरे उसने इस संगठन पर अपना नियंत्रण कायम कर लिया और उसे नेशनल सोशलिस्ट पार्टी का नाम दे दिया। इसी पार्टी को बाद में नाज़ी पार्टी के नाम से जाना गया। जैसे आप नाजी पार्टी कहते हो, नाज़ी पार्टी कहते हो, इस पार्टी का पहले का नाम क्या था? जर्मन वर्कर्स पार्टी था। ठीक है। वर्ष 1923 में ही हिटलर ने बवेरिया पर कब्जा करके कब्जा करने के लिए बर्लिन पर चढ़ाई करने और सत्ता पर कब्जा करने की योजना बना ली थी। समझिएगा फिर से, वर्ष 1923 में हिटलर ने बवेरिया पर कब्जा करने, बर्लिन पर चढ़ाई करने और सत्ता पर कब्जा करने की योजना बना ली थी। नाज़ी राजनीतिक खेमा वर्ष 1930 के दशक में, नाज़ी राजनीतिक खेमा 1930 के दशक में शुरुआती सालों तक जनता को बड़े पैमाने पर अपनी तरफ आकर्षित नहीं कर पाया। ध्यान दें, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में नाज़ी पार्टी को जर्मन संसद राइखस्टैग जिसे कहते थे, इसके लिए हुए चुनाव में महज दो दशमलव छः फीसदी ही वोट मिला। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दें। उन्नीस सौ उनतीस में नाज़ी पार्टी को जर्मन संसद क्या कहते थे उसे? राइखस्टैग कहते थे। इसके लिए हुए चुनाव में महज दो दशमलव छः फीसदी ही वोट मिला। उन्नीस सौ बत्तीस आते आते यह देश की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी थी, मात्र तीन चार दो तीन सालों में, और उसे उसे सैंतीस प्रतिशत वोट मिला। समझिए कहाँ था, दो दशमलव छः परसेंट, मतलब ढाई परसेंट से थोड़ा ज़्यादा, और सैंतीस परसेंट हो गया तीन वर्षों में। तीस जनवरी 1933 को राष्ट्रपति हिंडनबर्ग ने जर्मनी को चांसलर का पदभार संभालने का न्योता हिटलर को, तेरी की क्या हो रहा है, देखिए 30 जनवरी 1933 को राष्ट्रपति हिंडनबर्ग ने हिटलर को जर्म हिटलर को चांसलर का पद भार संभालने का न्योता दिया था। कब दिया था? 30 जनवरी 1933 को। डेट इंपॉर्टेंट है। यह मंत्रिमंडल में सबसे शक्तिशाली पद हुआ करता था। तब तक नाज़ी पार्टी ना रूढ़िवादियों रूढ़िवादियों को भी अपने उद्देश्य में जोड़ चुकी थी, ध्यान रखिएगा। अब आता है डेट तीन तीस जनवरी के बाद तीन मार्च का, ठीक है, तीन मार्च 1933 का डेट। इसको प्रसिद्ध विशेषाधिकार अधिनियम इनेबलिंग एक्ट पारित किया गया था इस डेट को। इस कानून के जरिए जर्मनी में बाकायदा तानाशाही स्थापित कर दी गई थी। विदेश नीति के मोर्चे पर भी हिटलर को फौरन कामयाबी मिल गई। वर्ष 1933 में उसने लीग ऑफ नेशंस से पल्ला झाड़ लिया, अपने आप को ना लीग ऑफ नेशंस जो बना था ना वहाँ से बाहर कर लिया, निकाल लिया वहाँ से, ठीक है।
वर्ष 1936 में, वर्ष 1936 में राइनलैंड पर दोबारा कब्जा किया और एक जन एक साम्राज्य एक नेता के नारे की आड़ में 1938 में ऑस्ट्रिया को जर्मनी में मिला लिया। उसके बाद उसने चेकोस्लोवाकिया के कब्जे वाले जर्मन भाषी सुडेटनलैंड पर कब्जा किया और पूरी तरह से चेकोस्लोवाकिया को हड़प लिया था। नेक्स्ट पॉइंट आइए, फर्स्ट सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस। जानते हो इस दिन क्या होता है, किस चीज़ की शुरुआत हुई थी? बिल्कुल डब्ल्यू डब्ल्यू टू का। उसने पोलैंड पर हमला कर दिया। सितंबर 1940 में जर्मनी ने इटली और जापान के साथ एक त्रिपक्षीय संधि पर हस्ताक्षर किए। सारे पॉइंट ध्यान से देखते चलिए, याद करते चलिएगा। जून 1941 में उसने सोवियत संघ पर हमला कर दिया। यह हिटलर की एक ऐतिहासिक बेवकूफ़ी थी। अब जापान ने हिटलर को समर्थन दिया और पर्ल हार्बर पर अमेरिकी ठिकानों को बमबारी करके निशाना बना दिया। तो अमेरिका भी दूसरे दिन, दूसरा मतलब विश्व युद्ध में कूद गया। ठीक है, सात दिसंबर 1941 को पहला और दूसरा जो विश्व युद्ध हुआ था उसमें अमेरिका बहुत हद तक साइड रहा। पहले बार में उसका एक जहाज़ था, छोटा सा एक कई एक जहाज़ था जिसमें कुछ व्यक्ति थे शामिल, आ, नाम अभी ध्यान से हट रहा है, ऐसे क्वेश्चन आंसर में भी आपको बता दिया जाएगा। अमेरिका, अमेरिका नहीं, ब्रिटेन का एक जहाज़ था, चलिए आगे देखेंगे। तो उसमें कुछ लोग शामिल थे। उस जहाज़ को जब मतलब व्यक्ति कुछ कहिए पैसेंजर जहाज़ था, जा रहा था, तो जर्मनी पहली बार क्या किया था कि हमला करके उसे डुबा दिया और कुछ लोग उसमें थे जो अमेरिका के भी थे वो मारे गए। तो अमेरिका फिर 1917 में आपने देखा था कि पहले वाले विश्व युद्ध में शामिल हो गया। दूसरे में क्यों हुआ तो देखिए उसका रीजन क्या था समझ लीजिएगा। जब जापान ने हिटलर को समर्थन दिया और पर्ल हार्बर पर जो अमेरिका ठिकाना था उस पर निशाना बना करके बमबारी कर दिया था 7 दिसंबर 1941 को, तो अमेरिका भी दूसरे विश्व युद्ध में कूद गया था। यह युद्ध मई 1945 में हिटलर की पराजय और जापान के हिरोशिमा शहर पर अमेरिकी परमाणु बम गिराने के साथ खत्म हो गई। ईसाइयों का आरोप था कि ईसा मसीह को यहूदियों ने ही मारा था। ईसाइयों की नज़र में यहूदी आदतन हत्यारे और सूदखोर थे। किसके नज़र में? ईसाइयों की नज़र में। मध्यकाल तक यहूदियों की जो ज़मीन है, मध्यकाल तक यहूदियों को ज़मीन का मालिक बनने की मनाही थी। ये लोग मुख्य रूप से व्यापार और धन उधार देने का धंधा करके अपना गुजारा चलाते थे। वे बाकी समाज से अलग बस्ती में रहते थे जिन्हें घेटो यानी कि दरबा करके है कहा जाता है। ये जो घेटो शब्द है शायद आपने एनसीईआरटी बुक में पढ़ा हो। घेटो का मतलब होता है, घेटो कहिए, घेटो से ही एक और शब्द बना है घेटोवाइजेशन करके होता है। जैसे में आप समझिए किसी भी देश में, किसी भी राज्य में, किसी भी एरिया में कुछ एक स्पेशल समुदाय, कुछ स्पेशल कहिए कि धर्म के लोग अपना, मानिए कि यह अगर पूरा शहर है, एक शहर है और इस जगह पर, ये जो जगह है, इस जगह पर कोई एक समुदाय के लोग, एक समुदाय विशेष के लोग अगर इस जगह पर रहने लगे स्पेशली, क्यों? कहिए कि डर के मारे, सुरक्षा के दृष्टिकोण से कहिए, अपना धार्मिक और किसी रीजन से कहिए, जब एक जगह पर वो लोग रहने लगते हैं, इसी शब्द को घेटो कहा जाता है। घेटो से आप घेटवाइजेशन शब्द को याद रखिएगा। stet वगैरह का अगर आपने बुक देखा होगा तो उसमें यह शब्द काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है, घेटवाइजेशन, और एनसीईआरटी के बुक में तो आपका दिया ही गया है ये शब्द, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे यह भी पूछा जाता है कि घेटवाइजेशन का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो आइए अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। यहाँ पे आपने देखा, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि वे बाकी समाज से अलग बस्ती में रहते थे जिन्हें घेटो यानी कि दरबा करके है ये कहा जाता था। सन 1933 से 1938 तक नात्सियों ने यहूदियों को तरह तरह से आतंकित किया, उन्हें दरिद्र कर आजीविका के साधनों से हीन कर दिया और उन्हें शेष समाज से अलग थलग कर दिया गया। ये बात कब का है? 1933 से 38 तक का है। देखिए जिप्सी, जिप्सी के नाम से श्रेणीबद्ध की एक गए समूहों की अपनी सामूहिक पहचान थी। सिंती और रोमा ऐसे ही दो समुदाय थे। ध्यान रखिएगा, जिप्सी, जिप्सी के नाम से श्रेणीबद्ध किया गया कहिए कि समूह था जो कि अपनी सामू, जिसकी की अपनी सामुदायिक पहचान थी। सिंती और रो, रोमा भी एक ऐसे, एक, एक, ये दोनों भी ऐसे ही समुदाय थे। फिर था, था सूदखोर, बहुत ज़्यादा ब्याज वसूल करने वाले महाजन। इस शब्द का प्रायः गाली के रूप में प्रयोग किया जाता है। तीसरा हो गया आपका घेटो, किसी समुदाय, किसी समुदाय को औरों से अलग थलग करके रखना, ठीक है। नस्ली कल्पना लोक, जिसे आप यूटोपिया कहते हो, समझिए युद्ध के साए में नाज़ी अपने कातिलाना नस्लवादी कल्पना लोक या आदर्श विश्व के निर्माण में लग गए। जनसंहार और युद्ध एक ही सिक्के के दो पहलू बन गए। पराजित पोलैंड को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया गया। उत्तरी पश्चिमी जो पोलैंड का ज़्यादातर हिस्सा था वो जर्मनी को मिल गया, जर्मनी में वो मिल गया था। पोलैंड के लोगों को अपने घर और घर है, माल है, सब है, मतलब जो भी कुछ था सब कुछ छोड़ करके भागने के लिए मजबूर किया गया ताकि जर्मनी के कब्जे वाले यूरोप में रहने वाले जर्मनों को वहाँ लाकर बसाया जा सका, बचाया, बसाया जा सके। इसके बाद पोलैंड वासियों को मवेशियों की तरह खदेड़ कर जनरल गवर्नमेंट नामक दूसरे हिस्सों में पहुंचा दिया गया। नेक्स्ट है युंग फोक। देखिए, चौदह साल से कम उम्र वाले बच्चों के लिए नाज़ी युवा संगठन था, जिसे क्या नाम दिया गया था? युंग फोक कहा गया था। एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा चौदह साल से कम उम्र वाले बच्चों के लिए नाज़ी युवा संगठन बना हुआ था, उसका नाम क्या था? आपको युंग फोक बताना होता है। नाज़ी यूथ लीग का गठन 1922 में हुआ था। चार साल बाद उसे हिटलर यूथ का नाम दे दिया गया था। 1933 तक आते आते इस संगठन में 12.5 यानी कि साढ़े बारह लाख से ज़्यादा बच्चा शामिल हो गए थे। ठीक है, 1933 में हिटलर ने कहा था, मेरे साम्राज्य के सबसे महत्वपूर्ण नागरिक क्या है? माँ है। मतलब कहिए ना कि हिटलर के द्वारा बहुत सारा फरमान जारी किया गया था कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा पैदा करेंगे तो उनको ज़्यादा मतलब कहिए कि सुविधा मिलता था, जितना ज़्यादा लड़का को जन्म देंगे उतना ज़्यादा सुविधा दिया जाता था 1933 में हिटलर के द्वारा। वो सब सवाल पूछा नहीं जाता, इसीलिए दिया भी नहीं गया यहाँ पे। निर्धारित आचार संहिता का उल्लंघन करने वाले आर्य औरतों की सार्वजनिक रूप से निंदा की जाती थी और उन्हें कड़ा दंड दिया जाता था। अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण तिथि है, इसे आप याद कर लीजिएगा। सबसे पहला सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि चौ ये 28 जुलाई 1914 को पहला वाला विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ था। 9 नवंबर 1918 को जर्मनी ने घुटने टेक दी और युद्ध समाप्त हो गया। यह दोनों पॉइंट, पहला 28 जुलाई 1914 को पहला विश्व युद्ध हुआ था और दूसरा कि 9 नवंबर 1918 को ये समाप्त हुआ था। इन दोनों को आप याद कर लीजिए। अब देखिए, 9 नवंबर 1918 को ही वाइमर गणराज्य की स्थापना का ऐलान होता है। फिर उसके बाद अगले वर्ष आता है 28 जून 1919 का समय, वर्साय की संधि होती है इस दिन। फिर आता है 30 जनवरी 1933, तब क्या हुआ था, यहाँ तक आप एक साथ याद कर लेंगे, एक डेटा अपने माइंड में सेट करेंगे। अब यहाँ देखिए, 30 जनवरी 1933 को जर्मनी का जो है चांसलर बनता है कौन, तो हिटलर। कब? 30 जनवरी 1933 को सवाल पूछा जाएगा। 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को आपको पता है कि जर्मनी का पोलैंड में घुसना स्टार्ट होता है। 30 सितंबर को ब्रिटेन और फ्रांस ने अपने को युद्ध राष्ट्र घोषित किया। इस प्रकार दूसरा वाला विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया था। आता है डेट 22 जून 1941 को जर्मनी सेना सोवियत संघ में घुसती है। 23 जून 1941 को यहूदियों का कत्लेआम, कत्लेआम शुरू होता है। 8 दिसंबर 1941 को अमेरिका भी दूसरे विश्व युद्ध में कूद पड़ा था। ठीक है, फिर 27 जनवरी 1945 का डेट आता है, सोवियत फौज अस्तित्व को मुक्त करवाती है, ऑस्वित करके था उसको क्या करती है, मुक्त करवाती है। और फिर आता है 8 मई 1945, इस दिन यूरोप में मित्र राष्ट्रों की विजय होती है। कब? 8 मई 1945 को। ठीक है, तो अभी आपने देखा पॉइंट नंबर 5 में जर्मनी और इटली का एकीकरण वगैरह देख लिया। ठीक है, किस तरह से एकीकरण होता है। अब यहाँ पर आपका है पहला वाला विश्व युद्ध। यहाँ जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसे याद कर लीजिएगा। 1914 में दो यूरोपीय गठबंधनों के बीच में युद्ध छिड़ गया था। एक खेमे में जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की जो कि केंद्रीय शक्ति हुआ करती थी, दूसरे खेमे में फ्रांस, ब्रिटेन और रूस था। बाद में इटली और रोमानिया भी इस खेमे में शामिल हो गया था। किसमें? इसमें। ये इन सभी देशों के पास विशाल वैश्विक साम्राज्य थी, इसीलिए यूरोप के साथ साथ यह युद्ध यूरोप के बाहर भी फैल गया। इसी युद्ध को पहला विश्व युद्ध के नाम से जानते हैं। एक खेमे में जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की था, इसे केंद्रीय शक्ति कहा गया। दूसरे में फ्रांस, ब्रिटेन और रूस था। 1914 से 1916 के बीच में जर्मनी और ऑस्ट्रिया में रूसी सेनाओं को भारी पराजय झेलनी पड़ी थी। ठीक है, अब आइए पहला वाला विश्व युद्ध के कारण को समझते हैं। अच्छा, यहाँ पे हो सकता है आपका दिया गया होगा कि अमेरिका क्यों आया था इसमें, है ना। जर्मनी और इटली के एकीकरण के बाद उत्पन्न परिस्थितियों ने युद्ध में अविश्वास, असंतोष, गुटबाजी, सैन्यकरण, गुप्त संधि, इन सबको जन्म दे दिया था। ठीक है, 1 सितंबर 1870 को फ्रांस और जर्मनी के बीच में सेडान का युद्ध हुआ था। सेडान का युद्ध आपसे पूछा जाता है, याद कर लीजिएगा, 1 सितंबर 1870 को हुआ था फ्रांस और जर्मनी के बीच में। कौन सा युद्ध? सेडान का। इसमें फ्रांस को पूर्णतः जर्मनी ने क्या किया था? पराजित कर दिया था। ठीक है, फ्रांस को जर्मनी ने क्या किया? हरा दिया था, मतलब पावरफुल एक तरह से कहिए जर्मनी अपने आप को दिखा दिया था। 10 मई 1871 को फ्रैंकफर्ट की संधि जर्मनी और फ्रांस के बीच में होता है। यह संधि एक तरफा रहा, जिसमें फ्रांस की राष्ट्रीय भावनाओं को ठेस पहुंचाया गया। बिस्मार्क फ्रांस को मिस्टर मित्र राष्ट्र विहीन बनाए रखने के लिए गुप्त संधि का सहारा लिया। यूरोप में गुप्त संधि और गुटबंदी का जो जन्मदाता है वो जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क थे, जो पहले वाले विश्व युद्ध के प्रारंभिक मूल कारण रहे थे। बिस्मार्क द्वारा फ्रांस के विरोध में अठारह में त्रिगुटे, जिसे आप ट्रिपल अलायंस, सवाल यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर आपसे ट्रिपल अलायंस पूछता है, इस वर्ड पे ध्यान दीजिए, ट्रिपल अलायंस अगर पूछता है, अठारह में त्रिगुटे के साथ बना, जिसमें कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली शामिल हुए थे।
त्रिपक्षीय संधि अगर आपसे पूछता है, ठीक है, तो इसमें आपको ध्यान रखना होगा फ्रांस, रूस और ब्रिटेन 1907 में बने थे। अब यहाँ पर समझिए, अगर पूछा जाए कि 19वीं सदी के लास्ट में तो बिस्मार्क के द्वारा बनाया गया था फ्रांस के विरोध में अठारह सौ बिरासी में ट्रिपल ट्रिपल अलायंस बनाया गया था। और अगर पूछता है कि 19वीं सदी के आरंभ में, 20वीं सदी के आरंभ में, तब आपको याद रखना होगा ट्रिपल जो अलायंस है यानी कि त्रिपक्षीय संधि, यह 1907 में बना था, ठीक है। इसे ट्रिपल एंटेटे के भी नाम से आप जानते हो। यह दोनों पॉइंट कंफ्यूजन करने वाला है, इसीलिए कहा जा रहा है कि इसे समझिए। बिस्मार्क के द्वारा फ्रांस के विरोध में एक बनता है अठारह सौ बिरासी में त्रिगुटे, जिसे कि आप ट्रिपल अलायंस कहते हो संधि। जर्मनी, ऑस्ट्रिया और हंगरी थे शामिल। एक और बनता है, ये 1900 स्टार्ट जब होता है ईस्वी तब बनता है 1907 में। फ्रांस, रूस और ब्रिटेन, इसमें ये तीनों शामिल थे। इसे ट्रिपल एंटिटी के नाम से जानते हैं। यह वाला वर्ड पे आप फोकस करिएगा, यह शब्द अगर रहेगा तो ये नाम आ जाएगा। ट्रिपल अलायंस अगर रहता है और साथ में यह ईस्वी भी आपको दिया जाएगा, तब आप जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली को टिक करेंगे। आशा है कि आप समझ गए होंगे क्या बताना चाह रहे थे। नेक्स्ट पॉइंट को देखिए, दोनों गुटों की उपस्थिति ने युद्ध की युद्ध की भयावहता को और तय कर दिया था, खतरनाक बना दिया था। पहले वाले विश्व युद्ध तत्कालिक कारण जो है 28 जून 1914 को ऑस्ट्रिया के युवराज आर्क ड्यूक फर्डिनेंड, ठीक है, आर्क ड्यूक, ड्यूक होगा यहाँ पे ड्यूक फर्डिनेंड, जो कि साराजेवो जो कि बोस्निया की राजधानी थी, यहाँ पर हत्या हो गया था, ठीक है। आशा है कि इस पॉइंट को आपने बहुत बार पहले पढ़ लिया होगा। ऑस्ट्रिया ने इस घटना के लिए सर्बिया को जिम्मेदार ठहराया। संयुक्त जांच आयोग के विषय पर मतभेद होने के कारण 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी थी। कब? 28 जुलाई 1914 को। रूस ने इधर सर्बिया को पूर्ण सहायता का वचन दिया और युद्ध की तैयारी करने लगा। जर्मनी ने 1 अगस्त 1914 को रूस और 3 अगस्त 1914 को फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। फ्रांस का दबाव डालने के लिए, फ्रांस पर दबाव डालने के लिए जर्मन सेनाएं चार अगस्त उन्नीस सौ चार अगस्त को, ठीक है, 1914 में ही बेल्जियम में घुस जाती है। उसी दिन ब्रिटेन ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी और इस तरह यह व्यापक रूप से कहिए कि स्टार्ट हो गया था। यहाँ से जो आप पॉइंट आप देख रहे हो ना, थोड़ा सा आपको दिक्कत कर सकता है, कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकता है, तो थोड़ा सा समझ के क्लास को फिर से यहाँ पे पीछे कर लीजिए, दो तीन बार इस पॉइंट को खास करके देखिए, समझ जाएंगे फिर अच्छे से। रूस ने सर्बिया को पूर्ण सहायता का वचन कर दिया, युद्ध की तैयारी करने लगा, ठीक है। रूस ने किसको? सर्बिया को।
जर्मनी ने 1 अगस्त 1914 को रूस के खिलाफ और 3 अगस्त 1914 को फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी थी। ठीक है, इन दोनों पॉइंट को आप याद रखिए। 1 अगस्त 1914 को रूस के खिलाफ, 3 अगस्त 1914 को फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। फ्रांस पर दबाव डालने के लिए जर्मन सेनाएं 4 अगस्त को बेल्जियम में घुस गई। उसी दिन ब्रिटेन ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा की और इस तरह से युद्ध कहिए कि स्टार्ट हो गया। जर्मनी द्वारा अमेरिका के जहाज़ों को नष्ट करने की घटना ने तटस्थ यूएसए, तटस्थ का कहने का मतलब है कि यूएसए का कहना था कि नहीं भाई हम इसमें शामिल नहीं होने वाले हैं, आप लोग को जो करना है आप लोग कर लीजिए, अपने में मरिए कटिए, जो करना है करिए। लेकिन जर्मनी अमेरिका का एक, हाँ, लुसितानिया करके एक जहाज़ था, बिल्कुल लुसितानिया ही था ना, अगर कुछ हाँ वो सही नहीं बता पा रहे होंगे तो आप कमेंट का चाहें तो कर सकते हैं। लुसितानिया जहाज़ था, उसको क्या किया था, छः अप्रैल उन्नीस सौ छः अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा करना पड़ा था। किसे? अमेरिका को, क्योंकि उसका जहाज़ को डुबा दिया और उसमें कुछ व्यक्ति थे जो कि अमेरिका का जहाज़ नहीं था, जहाज़ था इंग्लैंड का शायद, कंफ्यूज कर रहे हैं यहाँ पे, पता नहीं क्यों याद नहीं आ रहा, आज ही याद नहीं आ रहा था। तो ऐसा ही होता है एग्जामिनेशन हॉल में भी, सब चीज़ पता होते हुए भी याद नहीं आएगा आपको। रूस की क्रांति में 1917 में इस मतलब रूस इस क्रांति में ना 1917 में बाहर हो गया था, याद रखिएगा। रूस, रूस में क्या कह रहे हैं कि रूस में क्रांति, रूस ने 1917 के परिणाम इसकी वजह से मतलब बाहर ये हो गया था, ये ध्यान रखिए। वर्ष 1914 में दो यूरोपीय गठबंधनों के बीच में युद्ध छिड़ गया। एक खेमे में जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की थे, जिसे केंद्रीय शक्ति कहा गया, तो दूसरे खेमे में फ्रांस, ब्रिटेन, रूस थे। बाद में इटली और रोमानिया भी इसमें शामिल हो गया था। इन सभी देशों के पास विशाल वैश्विक साम्राज्य थे, इसीलिए यूरोप के साथ यह युद्ध यूरोप के बाहर भी फैल गया। ठीक है, देखिए युद्ध युद्ध के कारण रूस की अर्थव्यवस्था भी अत्यंत दयनीय होती जा रही थी। युद्ध में अब तक रूस के छः लाख से अधिक सैनिक मारे जा चुके थे। बोल्शेविक सत्ता के बोल्शेविक सरकार के सत्ता में आते ही इसके नेता लेनिन ने एक विज्ञप्ति जारी की, जिसमें दूसरों के युद्धों को दूसरे दूसरे के क्षेत्रों को हथियार बिना और युद्ध के हर्जा हर्जाने लिए बिना शांति स्थापित करने के प्रस्ताव रखे गए थे। इस पॉइंट को आप नहीं भी देखेंगे चलेगा। यहाँ देखिए, मार्च 1918 में रूस जर्मनी रूस और जर्मनी के बीच में एक शांति समझौता होता है और रूस युद्ध से पूर्णतः अलग हो जाता है। कब? उन्नीस सौ मार्च 1918 में।
रूस का जो रूस का युद्ध से हट जाने के बाद युद्ध समाप्ति की आवाज़ें उठने लगी थी। युद्धरत देशों ने प्रकटतः तो अपनी इच्छा नहीं जाहिर की, लेकिन इन देशों की जनता ने युद्ध के खिलाफ आवाज़ उठाना शुरू कर दिया। जगह जगह सैनिक विद्रोह होना स्टार्ट हो गया। जर्मनी के यू नौका नामक पनडुब्बियों ने ब्रिटिश बंदरगाह की तरफ जाने वाले जहाज़ों को डुबोना शुरू कर दिया, जिसमें लुसितानिया नामक जहाज को डुबाने से अमेरिका में भयंकर प्रतिक्रिया हुई। हाँ, इसी के बारे में कह रहे थे। देखिए, जहाज का नाम क्या था? लुसितानिया। जर्मनी का एक बोट था, you boat करके था नाम उसका। उन्होंने क्या किया था कि ब्रिटिश का जो ब्रिटेन का जो बंदरगाह की तरफ जाने वाला जहाज़ था ना, उसी का जहाज़ भी था लुसितानिया, इसको डुबा दिया गया। अमेरिका में फिर भयंकर प्रतिक्रिया हुई, क्योंकि लगभग सत्रह के आसपास लोग थे इसमें शामिल, सत्रह या तेरह कुछ इस तरह से था शामिल लोग थे, और उसकी वजह से क्या होता है, वहाँ के लोग गुस्साए। फिर क्या होता है, अमेरिका ने अमेरिका के मना करने पर भी जर्मनी ने अपनी कार्यवाही नहीं रोकी। तब अमेरिका 6 अप्रैल 1917 को, यह सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, अमेरिका कब एंट्री लेता है, तो 6 अप्रैल 1917 को जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दिया था। अमेरिका के युद्ध में शामिल होने के बाद युद्ध की स्थिति तो बदल जाना था, आप जानते ही हो। जुलाई 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ने संयुक्त सैनिक अभियान आरंभ किया और जर्मनी तथा उसके सहयोगी देशों की हार होने लगी और एक एक कर सभी देश आत्मसमर्पण करने लगे। जर्मनी में भी क्रांति फूट पड़ी और जर्मनी एक गणराज्य बन गया। जर्मन सम्राट, नाम याद रखिएगा, केसर विलियम द्वितीय, पलायन करके हॉलैंड चला गया। नई जर्मन सरकार ने 11 नवंबर 1918 को विराम संधि पर हस्ताक्षर किए और इस प्रकार पहला विश्व युद्ध खत्म हो जाता है। कब? 11 नवंबर 1918 को। ध्यान रखिए, अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने जनवरी 1918 में शांति का एक कार्यक्रम प्रस्तुत किया जो कि 14 सूत्रों के नाम से चर्चित हुआ। 11 नवंबर 1918 को द्वितीय विश्व युद्ध का समापन होता है। पेरिस में शांति सम्मेलन का आयोजन किया गया था। ये जो पेरिस शांति सम्मेलन है ना, इसी के तहत पहला वाला विश्व युद्ध क्या होता है, समाप्त होता है। यह भी आपसे पूछा जाता है, काफ़ी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है किस संधि के तहत, तो पेरिस शांति संधि के तहत ये कहिए कि समाप्त हुआ था। अब आते हैं वर्साय की संधि पर। देखिए, हालांकि इस सम्मेलन में 27 देश भाग ले रहे थे, लेकिन तीन देश ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ही निर्णायक भूमिका निभा रहे थे। देश कितना था इसमें? वर्साय की संधि में 27। ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका कहिए कि बॉस बन चुका था यहाँ पर। अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज और फ्रांस के प्रतिनिधि जो प्रधानमंत्री थे ये थे जॉर्जोस जॉर्जेस बेंजामिन क्लेमेंस्क्यू। अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन, ये तीन नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यही तीन व्यक्ति प्रमुख थे जो कि शांति संधि की शर्तें तय कर रहे थे और पराजित राष्ट्रों के मत थे इस पर, मतलब जो हार गए थे देश उसके ऊपर सारा आरोप डाल रहे थे। इटली का प्रधान इटली का प्रतिनिधि प्रधानमंत्री इमैनुएल ऑरलैंडो ने किया था। यहाँ से पॉइंट, ये जो पॉइंट है यहाँ से सवाल आता है, इटली का प्रतिनिधि कौन किए? सम्मेलन में पराजित राष्ट्रों को कोई महत्व नहीं दिया गया, ये तो नॉर्मल बात है, सही बात है, मतलब ये होना भी था। रूस को भी इस शांति संधि प्रक्रिया से बाहर रखा गया था। मुख्य संधि जर्मनी के साथ 28 जून 1919 को हुई। इस वर्साय की संधि के ना, इसे वर्साय के संधि के नाम से ही जानते हैं। इस संधि में पराजित जर्मनी को संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर किया गया था। सेंट जर्मन की संधि 10 सितंबर 1919 को ऑस्ट्रिया के साथ किया गया। न्यूली की संधि 27 नवंबर 1919 को बुल्गारिया के साथ किया गया। द्रायोन की संधि 4 जून 1920 को हंगरी के साथ किया गया। सेबर्स की संधि 10 अगस्त 1920 को तुर्की के साथ किया गया, जिसे 24 जुलाई 1923 को लानेज की संधि के द्वारा संशोधित किया गया। यह जो पॉइंट अभी आपको बताया जा रहा है, यहाँ पे आप क्या करिए, क्लास को थोड़ा सा पीछे करिए और इस पॉइंट को आप देख लीजिए, ठीक है, कौन कौन सा संधि हुआ था। यहाँ से सवाल पूछा ही जाता है। यहाँ इस पॉइंट को फिर से समझ लीजिए एक बार। सेब्रस की संधि 10 अगस्त 1920 को तुर्की के साथ किया गया था, जिसे 24 जुलाई 1923 को लॉनेज की संधि के द्वारा संशोधित फिर कर दिया गया था। संशोधन आप जानते हो कि क्या होता है। पेरिस पेरिस के शांति सम्मेलन में सबसे महत्वपूर्ण वर्साय सबसे जो देखिए पेरिस के शांति सम्मेलन में सबसे महत्वपूर्ण संधि ना वर्साय की संधि थी, जिसके बारे में फ्रांस के मार्शल क्रॉच ने कहा था, यह संधि शांति नहीं है, यह संधि शांति नहीं है, केवल 20 वर्ष का युद्ध विराम है, ठीक है। इसका कथन सही साबित हुआ। दूसरा वाला विश्व युद्ध का मूल कारण यही वर्साय की संधि ही था। जो संधि जबरदस्ती सौंपा गया ना, उसी की वजह से 20 वर्षों के बाद फिर से ये स्टार्ट हो गया था।
शांति और सुरक्षा बनाए रखने हेतु भविष्य में युद्ध को रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र नामक अंतर्राष्ट्रीय संस्था बनाया गया, जिसका मुख्यालय जिनेवा में स्थापित किया गया था। ठीक है, वर्साय की जो वर्साय संधि जो है इसकी विसंगतियाँ, हिटलर मुसोलिनी का उदय, सोवियत रूस द्वारा विजित राष्ट्रों की गुप्त संध्या व शर्तों का भंडाफोड़, गृह युद्ध, सशस्त्रीकरण का बढ़ावा और राष्ट्र संघ राष्ट्र संघ की असफलता, इनके जैसे प्रमुख कारणों से ही दूसरा वाला विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार होती है। अब आ जाइए दूसरे वाले विश्व युद्ध पर। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है तो फर्स्ट सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को जर्मनी ने पोलैंड पर हमला किया। फिर से जर्मनी क्या करता है, इस बार पोलैंड पर हमला कर देता है। ठीक है, इसके पहले भी आपने देखा था क्यों स्टार्ट हुआ था, किसने हमला किया था। अब देखिए, इसके दो दिन के बाद फ्रांस एवं ब्रिटेन ने जर्मनी के विरुद्ध में युद्ध की घोषणा की और इसी के साथ द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई थी। यह युद्ध छः वर्षों तक लड़ा गया। इसका अंत सेकेंड सितंबर को हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस में। ठीक है, इसमें इकसठ देशों ने भाग लिया था। दूसरे वाले विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण करना था। दूसरे वाले विश्व युद्ध के दौरान जर्मन जो जनरल रोमेल थे, इनका नाम डेजर्ट फॉक्स रखा गया था। जर्मनी ने वर्साय की संधि का उल्लंघन 1935 में किया था। जो सम्मेलन आपने देखा, संधि देखा था ना अभी आपने, वर्साय की संधि, उसका उल्लंघन 1935 में किया। स्पेन में गृह युद्ध 1936 में शुरू हुआ। संयुक्त रूप से इटली एवं जर्मनी का पहला शिकार स्पेन बनता है। म्यूनिख पैक्ट सितंबर 1938 में संपन्न होता है। म्यूनिख पैक्ट कब होता है? 1938 में, सितंबर 1938 में। जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने की योजना की जो ऑपरेशन है, इसे मतलब करने का जो ये योजना था, इसे ऑपरेशन बारबोसा कहा गया था। सवाल पूछा जाएगा आपसे, एक ऑपरेशन बारबोसा किसे कहते हैं? जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने की योजना को कहते हैं। 23 अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को जर्मनी और सोवियत संघ के बीच में आक्रमण सब आक्रमण समझौते पर हस्ताक्षर हुए। 23 अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस को जर्मनी ने रूस पर समझौता उल्लंघन का आरोप लगा करके उस पर 22 जून 1941 ईस्वी में आक्रमण कर दिया। फरवरी 1943 में रूसी सेना जर्मनी को हराने में सफल होती है। जर्मनी की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध में 10 जून 1940 ईस्वी को इटली ने प्रवेश किया था। जर्मनी की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध में 10 जून 1940 ईस्वी को इटली आ जाता है। किसके तरफ से? जर्मनी की तरफ से। अमेरिका का द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश 8 दिसंबर 1941 को होता है। यहाँ भी तीन साल के बाद स्टार्ट होता है।
इसका कारण क्या था? तो जापान क्या किया इस बार, जापान के द्वारा किया गया था क्या? तो 7 दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस को हवाई द्वीप स्थित जो पर्ल हार्बर था वहाँ पर अमेरिकी नौसैनिक अड्डा था, उसको हमला करके ख़त्म कर दिया, ध्वस्त कर दिया था। किसने किया था? जापान ने किया था। दूसरे वाले विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल था और अमेरिका का जो इंग्लैंड का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल और अमेरिका का राष्ट्रपति कौन था? तो फ्रैंकलिन do D Roosevelt. ठीक है, यहाँ पे याद रखिएगा इस बात को। इंग्लैंड की शानदार अलगाववाद की नीति का विचारक सेलिसेबरी था। वर्साय की वर्साय की संधि को आरोपित संधि के नाम से जाना जाता है। दूसरे वाले विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय रूस को दिया जाता है। मित्र राष्ट्रों के सामूहिक प्रयासों से 6 जून 1944 को जर्मन सेना परास्त हो गई और 7 मई 1945 को इसने आत्मसमर्पण कर दिया था। दूसरे वाले विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 ईस्वी को जापान पर अणुबम का प्रयोग किया था, परमाणु बम का प्रयोग किया था। ठीक है, इस युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाले अंतिम देश का नाम अगर आपसे पूछे तो जापान बताइएगा। अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय, जिसमें कि यूरेनियम 235 का यूज किया गया था, और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर फैटमैन नामक एटम बम गिराया गया था, यूरेनियम 239 का यूज इसमें किया गया था। यूरोप में द्वितीय विश्व युद्ध के अंत 8 मई 1945 को तब हुआ जब जर्मनी ने बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया था। कोई शर्त नहीं, बोला जो बोलिएगा सब मानने के लिए तैयार है। अब यहाँ पर है 15 अगस्त 1945 को एशिया में भी दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया, जब जापानी साम्राज्य ने आत्मसमर्पण करना स्वीकार कर लिया। ठीक है, समझिएगा कह रहा है ना, 15 अगस्त 1945 को एशिया में भी दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया जब जापानी साम्राज्य ने आत्मसमर्पण करना स्वीकार कर लिया था। इस घोषणा पर 2 सितंबर 1945 को यदों की खाड़ी स्थित अमेरिकी युद्धपोत, नाम क्या है, मिसूरी, मिसूरी पर मित्र राष्ट्रों के सर्वोच्च सेनापति, नाम है मैक आर्थर, इसके समक्ष में जापान ने हस्ताक्षर किए। जापान का प्रधानमंत्री कौन था? एडमिरल सुजुकी था। ठीक है, इन्होंने क्या किया, त्यागपत्र दे दिया। फिर अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना है। अब यहाँ पर कुछ प्रमुख तथ्य है, यानी कि जो प्रमुख फैक्ट है वह भी दिया गया World history में। फिलहाल इन सारे पॉइंट को हम लोग छोड़ने वाले हैं, यहाँ पे अभी नहीं देखेंगे। ठीक है, जैसा कि आपको शुरुआत में बताया गया था, टोटल तिरपन सवाल यहाँ पर दिए गए हैं। आप देखना चाहो तो ये सारे टॉपिक यहाँ पर दिए गए हैं।
घुमंतु चरवाहे और उनकी आवाजाही वगैरह था। अफ्रीका में चरवाहा जीवन किस तरीके का हुआ करता था, ये सब बातें आपको यहाँ पर देख लेना है, ध्यान रखना है कि यहाँ से सवाल पूछा जाता है। यह भी क्लास आपको मिल जाएगा। भारत और महाबंदी महा जो मंदी वगैरह आया था, ठीक है, तो फिलहाल इसे रहने देते हैं। आइए अब सवाल को देखते हैं। पहला सवाल जो है यह आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, मतलब आपको इसका जवाब बताना है। और आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर आप World history पे पकड़ नहीं बना पाए हैं तो आप जो डिस्कशन आपको दिया जा रहा है, हर एक डिस्कशन को, हर एक पॉइंट को ध्यान से सुनिएगा। फिर से कहा जा रहा है क्लास को रिपीट करके आप देख लीजिएगा, दो बार, चार बार, पांच बार देख लीजिए और उसके बाद आप अपना प्रैक्टिस सेट लगाइएगा। World history का एक भी सवाल आपसे नहीं छूटेगा, इस बात को आप समझिए, भरोसा करिए। बस शर्त क्या है, हर एक पॉइंट को आप ध्यान से सुनिएगा। अब जो डिस्कशन आपको दिया जाएगा सबसे बेस्ट डिस्कशन आपको मिलने वाला है। तो आइए देखते हैं किस तरह से डिस्कशन वगैरह करते हैं। कूल होकर के, निश्चिंत होकर के क्लास को देखना स्टार्ट करिए और रिपीट करके देख लीजिएगा फिर से आप। सवाल बस तिरपन है, इंपॉर्टेंट फैक्ट जो बताया जाएगा शायद वो हज़ार के भी पार हो जाए या पाँच सौ तो कम से कम होगा इंपॉर्टेंट फैक्ट। पहला सवाल आपके लिए है, विश्व के इतिहास में पहली परमाणु आपदा कब हुई थी? सही जवाब कमेंट करके बताइए। अब यहाँ पर सुनिए, अपना प्यारा भारत है, भारत ने पहला परमाणु परीक्षण किया था, कब किया था? तो डेट था 18 मई 1974 ईस्वी था। और इसके अलावा सुनिए, पाकिस्तान ने कब किया था? यह सब सवाल पूछा जाता है, बस क्वेश्चंस पे मत ध्यान दीजिएगा, जो बताया जा रहा है फिर से कहा जा रहा है, ध्यान से सुनिए। पाकिस्तान उन्नीस सौ अंठानवे में किया था। भारत कब किया था? उन्नीस सौ चौहत्तर में। चीन के द्वारा कब किया गया था बताइए? चाइना ने कब किया था? चाइना के द्वारा किया गया था उन्नीस सौ चौंसठ में। फ्रांस, फ्रांस ने कब किया था? 1960 में। आ जाइए ब्रिटेन पर, ब्रिटेन ने कब किया था? 1952 में, उन्नीस सौ बावन में। आ जाइए रशिया पर, रशिया ने कब किया था? उन्नीस सौ उनचास में। अब आ जाते हैं यूएसए पे, इन्होंने कब किया था? 1945 में। ये सारे वैसे देश हैं जो आपके एग्जाम में इन सब के बारे में पूछा जाता है। ब्रिटेन ने किया था उन्नीस सौ बावन में, रसिया ने उन्नीस सौ उनचास, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को अपना प्यारा भारत, पाकिस्तान ने उन्नीस सौ अंठानवे में, चाइना उन्नीस सौ चौंसठ में, फ्रांस 1960 में, यूएसए 1945 में। इन सबको आप याद कर लीजिएगा। अब समझिए, परमाणु बम का जो सिद्धांत है वह किसने दिया था, यह भी आपसे पूछा जाता है। परमाणु बम का सिद्धांत किसने दिया था? तो ऑटो हान ने दिया था। ठीक है, इतना बस आप याद रख लीजिएगा। और आपको तो ये पता ही है कि कब कब गिराया गया था, तो ये आपको बताना है कब पहला परमाणु आपदा कब आई थी। नंबर सेकेंड है, अठारहवीं शताब्दी में किस देश ने जर्मनी पर शासन किया था? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रिया ने किया था। अठारहवीं शताब्दी में ऑस्ट्रिया ने जर्मनी पर शासन किया था। आपको ध्यान रखना है, जर्मनी और इटली में नेपोलियन के आक्रमण की ही वजह से राष्ट्रवाद का कहिए कि मतलब आ, कह सकते हो आप उदय होना, चेतना जगना स्टार्ट हुआ था। अगर आपसे पूछता है कि इटली के बारे में, जैसा कि आपको बताया गया था, इटली के एकीकरण में कौन-कौन लोग शामिल थे, किसका किसका योगदान था इटली के एकीकरण में, तो आपको मैजिनी का नाम याद रखना है, गैरीबाल्डी का रखना है, काउंट काबूर का नाम याद रखना है। ये सभी लोग इटली के एकीकरण में काफ़ी ज़्यादा कहिए कि अपना रोल प्ले किए थे। नंबर सेकंड के बाद आ जाइए थर्ड पर। राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार है, यह कथन किसका है? हेगेल का है। हेगेल ने क्या कहा कि राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार है। राज्य के टोटल चार अवतार यानी कि तत्व कहिए कि मतलब माने गए थे, भूमि, जनसंख्या, सरकार और संप्रभुता। हेगेल कहाँ का रहने वाला था? सवाल पूछा जाता है, हेगेल कहाँ का रहने वाला था? जर्मनी का। जर्मनी में जो स्टुटगार्ट है वहीं का रहने वाला था। हेगेल के द्वारा जो कोई एक फेमस रचना है, यह पूछा जाता है क्या था, याद करिए क्या था? न्याय का सिद्धांत। आपसे पूछा जाएगा न्याय का सिद्धांत किसने दिया था, आपको हेगेल बताना होता है। अरस्तु के बारे में आपको याद रखना है, अरस्तु कहाँ का रहने वाला था? यूनान का दार्शनिक था ये, काफ़ी फेमस। प्लेटो का नाम आप यहाँ पर देख रहे हो ऑप्शन नंबर थर्ड में, प्लेटो के लिए आप याद रखिएगा। इन्होंने ना रिपब्लिक कहिए कि मतलब इनका रचित एक कहिए कि फेमस ग्रंथ है, कौन सा? रिपब्लिक। सुकरात का नाम आपने सुना है, सुकरात के द्वारा कहा गया था एक ईमानदार आदमी हमेशा एक बच्चा होता है। ठीक है, आ जाइए नंबर फोर पर। इटली ने आक्रमण कर किस देश को जीता था? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, आबिसिनिया को जीता था। इटली के द्वारा आक्रमण करके आबिसिनिया को जीत लिया गया था। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि आबिसिनिया, आबिसिनिया करके जो है, अबिसिनिया है भाई क्या? तो पता है, एक नाम इथोपिया का आपने सुना है, आप ज़रूर सुने हो इथोपिया का नाम। इथोपिया जो है ना, पहले का यही अबिसिनिया हुआ करता था, मतलब अबिसिनिया का नया नाम इथोपिया है।
इटली ने ना इस अबिसिनिया को जीत लिया था। सवाल बनता है कब? 1935 में। कब जीता था? 1935 में। मुसोलिनी को आप जान ही रहे हो, मुसोलिनी ने ना वर्ष 1922 ईस्वी में रोम पर कब्जा किया था। मुसोलिनी रोम पर कब्जा किया था कब? 1922 में। मुसोलिनी का जन्म कहाँ पर हुआ था पूछा जाता है। मुसोलिनी का जन्म हुआ था कहाँ पर? देखिए प्रेडिपियो करके है। कहाँ पर हुआ है? तो प्रेडिपियो। अगर आपको ऑप्शन में प्रेडिपियो दिखे तो आप इसे ठीक करोगे। मुसोलिनी जो है एक पार्टी बनाए थे, नाम क्या था उसका? फासिस्ट। क्या नाम था? Fascist party. आ जाइए नंबर फाइव पर। प्यूनिक युद्ध किसके किसके बीच में लड़ा गया था? ऑप्शन नंबर बी, प्यूनिक जो है ना रोम और कार्थेज के बीच में लड़ा गया था। पहला अगर आपसे पूछेगा कि प्यूनिक युद्ध कब हुआ था, ध्यान दें, पहला प्यूनिक युद्ध कब हुआ था तो दो सौ चौंसठ ईसा पूर्व में हुआ था। कब तक चला था? दो सौ चौंसठ ईसा पूर्व से दो सौ इकतालीस ईसा पूर्व तक चला था। कौन सा? प्यूनिक युद्ध चला था। ये पहला वाला था, इतना ध्यान रखिएगा। आ जाइए, मतलब पहला प्यूनिक युद्ध हुआ था। नंबर सिक्स है, निम्न में से कौन सा वर्ग फ्रांस के तृतीय स्टेट्स का हिस्सा नहीं था? आपको अभी बताया गया था शुरुआत में, तीसरे स्टेट्स में कौन नहीं होता था? तो आपको पता है ये जो पादरी लोग थे ये नहीं रहते थे इसमें। पादरी किसमें आते थे? पादरी प्रथम स्टेट्स का हिस्सा हुआ करता था। सेकेंड है आपका कुलीन वर्ग था, याद होगा कुलीन वर्ग किसका हिस्सा हुआ करता था? द्वितीय स्टेट्स का हुआ करता था, ठीक है। उसके बाद फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? अभी आपको बताया गया था, तो 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को हुआ था। कौन सा? तो फ्रांस का जो है क्रांति स्टार्ट हुआ था। नारा क्या दिया गया था? स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। आ जाइए नंबर सेवन पर। निम्न में से कौन सी विशेषता नौकरशाही की नहीं है बताना है। देखिए श्रम का विभाजन है, नियम और विनियमन है, नियम है, शक्ति का पदानुक्रम भी है, स्वैच्छिक सदस्यता नहीं होता है। नौकरशाही का परिभाषा क्या होता है, क्या होता है जानते हैं? एक व्यक्ति थे, नाम था उनका आरेल्ड, ठीक है। आरेल्ड के अनुसार नौकरशाही का मतलब होता था अफसरों के द्वारा शासन, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट को आप याद रखिएगा। बताना है कि सत्रह सौ इक्यानवे में महिला एवं महिला नागरिक अधिकार घोषणा पत्र किस महिला ने तैयार किया था? अब तो आपको पता चल ही गया होगा, अभी आपने देखा था। ओलंप दे गॉजेज के द्वारा कहिए, ओलंप दे गूज कहिए, जो भी नाम देखे ध्यान रखिएगा, इनके द्वारा तैयार किया गया था, ठीक है। यह जो ओलंप दे गॉजेज हैं, फ्रांस की एक कहिए कि नाटककार, राजनीतिक कार्यकर्ता कहिए, महिलाओं के साथ जो भी कहिए कि गलत तरह का व्यवहार हो रहा था उसके खिलाफ सशक्त रूप से कहिए आवाज़ उठाने का काम की थी इन्होंने। काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट इनका नाम है। हर आपके एग्जाम में अगर World history से सवाल आएगा तो यह सवाल आने का चांस काफ़ी ज़्यादा होता है। एक ये हो गया और एक दो सवाल है जो अभी आपको आगे बता दिया जाएगा, तो उसे तो खैर आपको अच्छे से याद कर ही लेना है। सवाल ऐसे कोई भी ऐसा नहीं है जो जिसका कि वैल्यू कम है। सात वर्षीय युद्ध छप्पन से तिरसठ तक, सत्रह सौ छप्पन से तिरसठ तक चला था। कौन से देश की फौजों की इसमें हार हुई थी? किस देश की फौज की हार हुई थी? देखिए सबसे पहले समझिए, सप्तवर्षीय जो युद्ध हुआ था ना, ये ना किसके किसके बीच हुआ था? ब्रिटिश ले लीजिए, मतलब इंग्लैंड के बीच हुआ था। और इंग्लैंड और कौन थे? फ्रांस के बीच में, फ्रांसीसी, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में हुआ था। कौन सा? सप्तवर्षीय युद्ध हुआ था। फ्रांस इसमें क्या हुआ था? हार गए थे। सप्तवर्षीय युद्ध याद रखिएगा इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में हुआ था। आपसे एक और चीज़ पूछा जाता है, गुलाबों का युद्ध। गुलाबों का युद्ध याद रखिएगा इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। आपसे पूछा जाता है कि इंग्लैंड में जो गौरवपूर्ण गौरव गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी, कब हुई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 1688 में इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी। शासक उस समय कौन थे जब इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति 1688 में हो रहा था? तो आपको बताना है क्या? जेम्स द्वितीय। क्या नाम था? जेम्स द्वितीय। एक कथन था कि मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून है। फ्रांस के शासक थे लुई चौदहवां। अरे भाई, और क्या हो रहा है, फ्रांसीसी थे, फ्रांस में हुआ था लुई जो चौदहवां है, ठीक है, इनके समय में हुआ था लुई चौदहवें। मतलब ये कहे थे, क्या कहे थे? मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून है। हो सकता है कि आपका ध्यान लुई सोलहवें पर जाए, ऐसा नहीं जाने देना है, ये ध्यान रखना है, चौदहवें पर रखना है। पता है चौदह जुलाई का जो डेट आपको बार बार कहा जा रहा है, चौदह जुलाई अब याद हो गया होगा, और चौदह जुलाई को फ्रांस में राष्ट्रीय स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। याद है चौदह जुलाई को क्या हुआ था? स्टार्टिंग में आपको बताया गया था, बास्तिल का किला था, उसका जो बात बास्तिल किला था उसको ध्वस्त किया गया था, तोड़ा गया था, ठीक है। अब आते हैं नंबर टेन पर। कह रहा है कि प्रथम अफीम युद्ध का समापन करने वाली संधि कौन सी थी? नंबर फर्स्ट नॉन किंग संधि था। क्या था? नॉन किंग संधि था। पहला अफीम युद्ध ब्रिटेन के द्वारा चीन पर किया गया, कहिए कि आक्रमणकारी युद्ध था। पूछा जाता है अफीम युद्ध कब से कब तक चला था? अठारह सौ उनचालीस से लेकर के अठारह सौ बयालीस तक चला था, ठीक है। कब से कब तक? उनचालीस से बयालीस तक पूछा जाता है। नंबर इलेवन है, यूटोपिया के लेखक का नाम थॉमस मोर। थॉमस मोर के द्वारा यूटोपिया पुस्तक लिखा गया है। थॉमस मोर वकील थे, अंग्रेजी वकील थे, लेखक थे, पुनर्जागरण कहलाते थे, पुनर्जागरण कहलाते थे, ये दार्शनिक कहलाते थे। देखिए अब आइए यूटोपिया पर। यूटोपिया का प्रकाशन कब हुआ था? पंद्रह सौ सोलह ईस्वी में थॉमस मोर की पुस्तक जो है यूटोपिया, इसका प्रकाशन किया गया था, ठीक है। रिपब्लिक, रिपब्लिक के लेखक का नाम बताया गया था आपको, प्लेटो नाम आपको याद रखना है। रिपब्लिक के, रिपब्लिक जो है किसके द्वारा? तो प्लेटो के द्वारा लिखा गया था। वेबर के अनुसार निम्न में से कौन सी पारंपरिक सत्ता का स्रोत है? किसके अनुसार? वेबर के अनुसार। नंबर फर्स्ट सही जवाब हो जाएगा। प्रथा लिखा हुआ है, प्रथा, ठीक है। वेबर के अनुसार प्रथा जो है वो पारंपरिक सत्ता का ना स्रोत होता है, ठीक है। नंबर थर्टीन है, वर्ग संघर्ष की अवधारणा किसने दिया? वर्ग संघर्ष की अवधारणा किसने दिया? Number thirteen Karl Marx, option number first सही जवाब है। कार्ल मार्क्स की अवधारणा है क्या है, मतलब वर्ग संघर्ष पूछा जाए तो कार्ल मार्क्स के द्वारा दिया गया था।
आ जाइए नंबर 14 पर। जहाँ जहाँ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको जानना चाहिए वो सब आपको बताया जा रहा है। नंबर 14 कह रहा है दुर्खीम के अनुसार आधुनिक समाज में, तो देखिए ऑप्शन नंबर सी, सावयवी एकता होनी चाहिए। दुर्खीम के अनुसार आधुनिक समाज में सावयवी एकता होना चाहिए। इसका मतलब पता है, मतलब आ, क्या है समझिए। एक इन्होंने ना क्या किए थे, एक पुस्तक दिए थे Durkheim, social division of labour. ध्यान रखिएगा पुस्तक का नाम क्या है। देखिए World history आप पढ़ रहे हैं ना, तो जो भी इम्पोर्टेंट बुक वगैरह है जो लिखा गया है किसी के द्वारा, उसे तो आपको खैर याद रखना ही है। आप प्रीवियस ईयर अपना उठा के देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि पुस्तक के बारे में पूछा गया है या नहीं। दुर्खीम का पुस्तक है सोशल डिवीजन ऑफ लेबर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये बुक, याद रखेंगे। कह रहे कि वेबर के अनुसार सामाजिक विज्ञान का पूर्ण व्याख्या सामाजिक क्रिया की क्या फील करेंगे, ऑप्शन नंबर बी, सहयोगात्मक सोच विकसित करना होता है। वेबर के अनुसार सामाजिक विज्ञान का पूर्ण व्याख्या सामाजिक क्रिया की सहयोगात्मक सोच विकसित करना होता है। ठीक है, नंबर 16 पर आइए। प्रोटेस्टेंटवाद के जनक कौन थे? नंबर पहला जो है मार्टिन लूथर सही जवाब है। प्रोटेस्टेंटवाद के जनक मार्टिन लूथर थे। ठीक है, देखिए आपको मार्टिन लूथर किंग जूनियर याद होगा, इनको यूएसए का कहिए कि महात्मा गांधी कहा जाता है, यह भी आप ध्यान रखिएगा। आ जाइए नंबर 17 पर। पहले वाले विश्व युद्ध के दौरान कौन सा देश 1915 में ब्रिटेन के खिलाफ केंद्रीय बलों में शामिल हुआ था? अब आपको कंफ्यूज करेगा अगर आप सही से नहीं देखे होंगे क्लास तो। ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा, बुल्गारिया। ध्यान रखिएगा, पहले वाले विश्व युद्ध के दौरान बुल्गारिया 1915 में ब्रिटेन के खिलाफ केंद्रीय बलों में शामिल हो गया था। अक्टूबर 1915 था वो। आपको ध्यान रखना है पहला वाला विश्व युद्ध जो हुआ था उसका तात्कालिक कारण क्या था, कुछ देर पहले आपको बताया गया था। एक व्यक्ति का नाम, क्या नाम था, तो सेराजेवो। सेराजेवो कौन थे? तो ऑस्ट्रिया के क्या थे? राजकुमार थे। ठीक है, एक सेकंड, पहले वाले विश्व युद्ध के दौरान उन्नीस सौ पंद्रह में, ठीक है, ये तो हो गया। हाँ देखिए, तात्कालिक अगर पूछता है कि आपसे कि क्या कारण रहा था, तो ऑस्ट्रिया के जो राजकुमार थे आर्क ड्यूक फर्डिनेंड और उनकी पत्नी थी, उनकी हत्या कर दी गई थी। ठीक है, तो मतलब सेराजेवो की ही हत्याकांड माना जाता है पहला। जो हत्या है कब हुई थी, यह सवाल आपसे पूछेगा, तो 28 जून 1914 को। 28 जून का डेट आपको याद रखना है। हत्या होता है एक महीने के बाद, जो 28 जुलाई का समय आता है, इसी दिन से स्टार्ट हो गया था विश्व युद्ध। जर्मनी ने रूस और फ्रांस पर आक्रमण किया था, याद होगा। अप्रैल 1915 में इटली के, इटली का नाम आप जानते हो, इटली मित्र राष्ट्र की ओर से युद्ध में शामिल हुआ था। ये फैक्ट, ये पॉइंट आपको नहीं बताया गया था, तभी ध्यान रखिएगा। अप्रैल 1915 में ना इटली जो है, इटली ये क्या हुआ था, शामिल हो गया था। किसमें शामिल हो गया था भाई? तो मित्र राष्ट्र की ओर से शामिल हो गया था। और 11 नवंबर का डेट आपको याद रखना है 1918, इस दिन पहला विश्व युद्ध समाप्त होता है। अब आते हैं नंबर 18, और ये आपको कहाँ पर लेके चल रहा है क्वेश्चन, देखिए कह रहा है कि बोस्टन बंदरगाह पर 340 चाय के बॉक्सों को समुद्र में फेंका गया। इस घटना को किस नाम से जाना जाता है? इसे बोस्टन टी पार्टी के नाम से जानते हैं। 16 दिसंबर 1773 को बोस्टन का जो एक कहिए कि मैसाचुसेट्स है, यहीं पर सेंस ऑफ लिबर्टी नाम से एक कहिए कि संगठन आप कह सकते हो, पार्टी कह सकते हो, ये ना बोस्टन टी पार्टी की घटना को अंजाम दिए थे। क्या किए थे? जितने भी कहिए कि चाय का पेटी था ना, उसको समुद्र में फेंक दिए थे। स्वतंत्रता के पुत्र और पुत्रियां वगैरह करके कहा गया था इन्हें हिंदी में, ठीक है। नंबर 19 है America, Canada, Denmark, Britain, पुर्तगाल, फ्रांस, बेल्जियम, हॉलैंड, लग्जमबर्ग, तुर्की और ग्रीस, इन्होंने एक सैनिक संगठन संधि की थी जिसे क्या कहा गया था? इसे ऑप्शन नंबर बी नाटो कहा गया था, ठीक है।
ध्यान रखिएगा, नाटो का जो गठन है 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को वाशिंगटन डीसी में किया गया था। नाटो का जो मुख्यालय है बेल्जियम की जो राजधानी ब्रुसेल्स है, यहीं पर बनाया गया था। आ जाइए नंबर ट्वेंटी पर। पहला वाला विश्व युद्ध का मुख्य कारण क्या था? यहाँ पर ना ऑप्शन आप बी को देख लीजिएगा, त्रिपक्षीय संधि की वजह से हुआ था। आपको कुछ देर पहले ध्यान होगा, बताया गया था अठारह सौ बेरासी ईस्वी में एक संगठन बना था, एक संधि हुई थी, त्रिपक्षीय संधि, ट्रिपल अलायंस कहा गया था। वर्ष अठारह सौ बेरासी में जो त्रिपक्षीय संधि हुआ, ट्रिपल अलायंस, जर्मनी को ना ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली से जोड़ने का काम किया था। और फिर एक बनता है वर्ष 1907 में, आप एग्जाम में ध्यान दीजिएगा किसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। वर्ष 1907 में एक और संधि हुआ था, इसे आप ट्रिपल एंटेटे के नाम से जानते हो, इंग्लिश में ट्रिपल एंटेटे आपको देखना है। इसमें ब्रिटेन, फ्रांस और रूस समन मतलब जुड़े हुए थे। बताया गया पहला वाला विश्व विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण ऑस्ट्रिया हंगरी के राजकुमार आर्कड्यूक फर्डिनेंड की जो सेराजेवो में हत्या हो गया था, इसी वजह से हुआ था। पहला वाला विश्व युद्ध 28 जुलाई 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चला था। पहले वाले विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्र और मित्र राष्ट्र के बीच में, यही दोनों के बीच में लड़ा गया था। ठीक है। नंबर 21, पंचशील निम्न देशों के बीच का समझौता है। पंचशील किसके बीच का समझौता है? तो पंचशील सबसे पहले ध्यान रखिएगा 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को हुआ था, 1954 में हुआ था। ठीक है। भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और चीन के जो प्रीमियर कहा जाता था, आप कह सकते हो प्रधानमंत्री, नाम था चाउ एन लाई, इनके द्वारा पंचशील समझौते पर साइन किया गया था। समझौता जो है चीन के क्षेत्र, मतलब जो चीन और भारत का क्षेत्र का एक तरह से तिब्बत है, उसी के, उसी से संबंधित ये हुआ था। पंचशील में टोटल पांच पांच तरह का सिद्धांत मतलब कहिए कि माना गया था, इसे भी ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था। अब अगर आपसे तात्कालिक कारण पूछता है तब आपको फर्डिनेंड की जो सेराजेवो में हत्या हुआ था, बस इसी के वजह से हुआ था। अभी जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो तो आपको बताया ही गया था, तो आप ये बात ध्यान रखिएगा।
आ जाइए नंबर ट्वेंटी थर्ड पर। कल्चरल रिवॉल्यूशन के समय कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के प्रमुख कौन थे? Option number C Mao Zedong आपको याद रखना है। क्या नाम है? माओ जेडोंग। क्या थे? कल्चरल रिवॉल्यूशन के समय कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के प्रमुख थे ये। चीन में साम्यवादी पार्टी के जनक आपसे पूछा जाता है कौन रहा है, कौन थे। ध्यान दें, चीन में आपसे पूछेगा, क्या पूछेगा? साम्यवादी जो पार्टी है इसके जनक, क्या नाम बताएंगे? माओ त्से तुंग। देखिए आपको फिर से कह दिया जा रहा है, काफ़ी स्लो स्लो आपको बता रहे हैं, है ना। जो भी सवाल है उसका जो भी एक्सप्लेनेशन वगैरह है बहुत कूल होके बता रहे हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है और ज़्यादा मतलब तेज़ बताना चाहिए तो आप क्लास को खुद से सेटिंग में जा कर के फास्ट कर लीजिए। नहीं, अगर आपको और ध्यान से सुनना हो तो इसका जो स्पीड है ना ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव पे कर लीजिए। हर एक बात को ध्यान से सुन लीजिए। जिनका भी stet वगैरह खास करके है या फिर नाइन टेंथ का अगर आपका एग्ज़ाम है किसी भी टीचर वाला वैकेंसी का, तो आप हर एक पॉइंट को ध्यान से सुन लीजिए, फ़ायदे में रहिएगा। इस क्लास को बहुत ध्यान से आपको देखने की ज़रूरत है। क्वेश्चन पेपर आप प्रीवियस ईयर का देख लीजिएगा, तब आप शायद समझ पाएंगे क्या ये सब जो पॉइंट आपको बताया जा रहा है ये सब क्या ये सही है, क्या आपके लिए जानना ज़रूरी है या नहीं है। एक जगह इकट्ठा करके हर एक पॉइंट आपको बताया जा रहा है, तो आप ध्यान से सुनिए, समझिए, याद कर लीजिएगा अच्छे से। और संभव हो सके तो क्लास को रिपीट करके दो चार बार देखिएगा। पहले भी शुरुआत में कहा गया था World history का ऐसा टॉपिक है ना, आप बहुत सारे नाम से अनभिज्ञ होते हैं। जैसे मैं अब अगर यहाँ पे उत्तर प्रदेश झारखंड का बात रहता या फिर किसी राजनेता का नाम रहता, एक बार में आप छवि बना लेते। लेकिन जो जो नाम ये सब माओ माओ त्से तुंग करके है, हम लोग नाम कभी सुने भी नहीं है, तो अजूबा लग रहा होगा भाई ये कौन है, कहाँ से आ गया, दिमाग में सेट नहीं होगा। दो चार बार क्लास को देखिए, एक बार अभी देखिए, फिर दो चार पाँच दस बारह घंटे के बाद देखिएगा, फिर दो दिन के बाद देखिए, फिर एक दो दिन के बाद देखिए, चार पाँच बार कम से कम देख लीजिए एक सप्ताह में। जिनका भी खास करके नाइन टेंथ का एग्जाम हो और आप अगर आपके नाइन टेंथ में एग्जाम में World history पूछा जा रहा है तो आपको ये देखना बनता है। ठीक है, तो ये नाम आपको याद रखना होगा। चीन में साम्यवादी पार्टी के ये क्या थे, संस्थापक रहे थे।
अब आप यहाँ पर ध्यान रखिए, माओ त्से तुंग जो है वर्ष उन्नीस सौ उनचास में, 1949 में यह जो पार्टी है साम्यवादी पार्टी, इसके ओर से चीन में पहले राष्ट्रपति बने थे। कौन? यही व्यक्ति माओ त्से तुंग करके, ठीक है। आ जाते हैं नंबर 24 पर। कह रहे हैं कि जापान में रक्तहीन क्रांति या मेजी पुनः स्थापना किस वर्ष में हुई थी? यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ अड़सठ एडी याद रखिएगा। मेजी जो है ना पुनः स्थापना के साथ जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया कहिए कि शुरुआत इसका हो गया था, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी जापान में रक्तहीन क्रांति या फिर पूछे मेजी पुनः की स्थापना अठारह सौ अड़सठ में हुआ था, ठीक है। सोलह सौ अठासी तो बताया गया था, गौरवपूर्ण क्रांति कहिए या फिर रक्तहीन क्रांति कहिए, ब्रिटेन में हुआ था। और जब ये ब्रिटेन में तीसरा वाला जो ब्रिटेन में जब गौरवपूर्ण क्रांति हुआ था ना, तो उसके बाद ना एक नाम याद रखना है आपको, उस वक्त नहीं बता बताया गया था, विलियम थर्ड, विलियम तृतीय, ये ना ब्रिटेन के शासक बन गए थे उसके बाद, ठीक है। कहना कि इंग्लैंड ने अमेरिका पर स्टाम्प एक्ट लगाया था किस वर्ष में? काफ़ी खतरनाक स्टाम्प एक्ट रहा था और यही कहिए कि अमेरिका को एकदम और विद्रोह करने पे कहिए कि उतारू कर दिया था सत्रह सौ पैंसठ में। इंग्लैंड ने अमेरिका पर ना छोटा छोटा सामान वगैरह पर कहिए कि एक्ट वो स्टैंप लगाता था और उस पर कहिए कि मतलब अच्छा खासा कहिए कि पैसा वगैरह उसको देना होता था, ठीक है। तो उसी समय क्या हुआ था, स्टैम्प स्टाम्प एक्ट के विरोध में ना अमेरिकियों के द्वारा एक नारा दिया गया था, पता है कौन सा? प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। आपने सुना होगा, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। कहाँ से जुड़ा हुआ है ये? अमेरिका से। निम्नलिखित में से कौन से एक उपनिवेशवाद के उदय का आधुनिक कह अत्यधिक उपयुक्त कारण है? उपनिवेशवाद के उदय का ऑप्शन नंबर फर्स्ट औद्योगिक विकास आपको बताना होगा, ठीक है। औद्योगिक विकास रहा था उपनिवेश का उदय का सबसे बड़ा कारण। बताइए मेसोपोटामिया का अभिप्राय क्या है? बहुत बार आप पढ़ चुके हो इसके बारे में। तो दजला फरात नदियों के बीच के उपजाई उपजाऊ भूमि भूमि को कहा जाता था। मेसोपोटामिया का यूनानी अर्थ, यूनान में अर्थ आपसे पूछा जाता है तो आपको बताना होता है नो दो नदियों के बीच की भूमि। मेसोपोटामिया ना विश्व का प्राचीन सभ्यता वाला कहिए कि स्थान में से एक है। पूछा जाता है कि मेसोपोटामिया कौन सा युगीन सभ्यता था, तो आपको क्या बताना होगा मेसोपोटामिया के बारे में?
कांस्य युगीन, ठीक है, कौन सा? कांस्य युगीन सभ्यता रहा था। स्पिनिंग जेनी की खोज किसने किया था? इस पॉइंट को वैसे अभी हम लोग नहीं देखे थे, जो अभी एक टॉपिक छोड़ा छो, छोड़े थे ना, नंबर टॉपिक नंबर सेवन, वहीं पर का ये सवाल है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, स्पिनिंग जेनी की खोज ना जेम्स हारग्रीव्स के द्वारा किया गया था। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। स्पिनिंग जेनी और एक फ्लाइंग शटल करके है, उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा, उसे भी मतलब अभी आप देखिए सुन ही लीजिए। स्पिनिंग जेनी की खोज जेम्स हारग्रीव्स ने किया था। आपसे अगर पूछेगा कि वाटर फ्रेम का खोज किसने किया था, तो वाटर फ्रेम सत्रह सौ उनहत्तर में किया गया था। किसका? वाटर फ्रेम का सत्रह सौ उनहत्तर में किसने किया था? तो रिचर्ड आर्कराइट ने किया था। आर्क राइट ने किया था। आपसे पूछा जाता है पावर लूम का, रुकिए देख ही लीजिए, इसे याद कर लीजिए अच्छे से। आपसे क्या पूछा जाएगा, तो पावर लूम आपको बताया गया ना, पावर लूम, इसकी खोज कब की गई थी? सत्रह सौ पचासी में की गई थी, ठीक है। किसने किया था? तो कार्टराइट, क्या नाम था? कार्टराइट। ध्यान दें, कार्टराइट कहा जा रहा है, और जस्ट अभी आपको बताया गया क्या? वाटर लूम। बहुत जगह आप देखोगे तो यहाँ पे आपको शायद ये बात नहीं समझाया जाएगा कि दोनों में कुछ अंतर है या नहीं। यहाँ पर ना आर्क राइट है, देखिए कैसा कंफ्यूजन होगा अब आपको भी, है ना। Water loom, Arkwright, power loom, Cartwright. इसके नाम के पहले पावर लूम में आपको क्या दिखेगा? तो एडमंड, एडमंड कार्टराइट दिखेगा। और अगर वाटर लूम की आप बात करेंगे तो इसमें, सॉरी एक सेकेंड, देखिए हो गया ना, लग ही रहा था, दूसरे को क्या कहें, खुद कंफ्यूज कर गए, कंफ्यूज नहीं किए, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था। क्या हुआ था बता देते हैं, सुनिए। सबसे पहले आप स्पिनिंग जेनी को याद रखिए, ये ना सत्रह सौ पैंसठ में इसका आविष्कार हुआ था। किसने किया था? तो जेम्स हारग्रीव्स ने किया था, ठीक है। ये हो गया एक। अब यहाँ पे दूसरा देखिए, एक था वाटर फ्रेम, ठीक है, सत्रह सौ उनहत्तर में इसकी आविष्कार हुई थी। किसने किया था? तो रिचर्ड, आ, किसका बता रहे हैं? वाटर फ्रेम ना, तो वाटर फ्रेम में आर्क राइट हो जाएगा, ठीक है। वाटर फ्रेम सत्रह सौ उनहत्तर में रिचर्ड आर्क राइट ने किया था। अब एक आता है क्या, पावर लूम, पावर लूम का आविष्कार किसने किया था? यहाँ पे आपको एडमंड कार्टराइट याद रखना होगा, ठीक है, यही बताना चाह रहे थे। और कब किया गया था पावर लूम का? तो ये हुआ था सत्रह सौ पचासी में, ठीक है। आप यहाँ पे आप याद रखिए, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि नहीं, ऐसे तो बनेगा नहीं, पावर लूम एडमंड कार्टराइट ने किया था, और वाटर फ्रेम पूछेगा तो रिचर्ड आर्कराइट आपको बताना है। ईस्वी तो आप देख लीजिए, और आप चाहें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट लीजिए, और अभी आपको तीन और बताते हैं उसे भी याद रखिएगा। स्क्रीनशॉट लेना हो तो लेकर आप इसका रख लीजिए। अब आगे देखिए, एक आया था वाष्प इंजन, तो ये तो आप जानते ही हो, वाष्प इंजन का जो है सत्रह सौ उनहत्तर में जेम्स वाट किए थे। अब एक है जो आप शायद नहीं जानते होंगे, बहुत लोग जानते भी होंगे, जो जानते हैं रिवाइज कर लीजिए। सेफ्टी लैंप, सेफ्टी लैंप ना अठारह सौ पंद्रह में इसकी खोज की गई थी, और खोज करने वाले का नाम है हम Humphry Humphry Davy. Safety lamp अठारह सौ पंद्रह में हम हम्फ्री डेवी के द्वारा खोज की गई थी। और एक है स्पिनिंग म्यूल 1779 में सैमुअल क्रॉम्पटन ने किया था, ठीक है। बस इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेकर चाहें तो रख लीजिएगा। ये जो आपको पाँच छः बताए गए ना, आप इसे याद कर लीजिए। और एक सवाल यहाँ से पूछा जाएगा, खास करके जो भी आपका टीचर वाला एग्जाम होगा नाइन टेंथ, वहाँ तो पूछना तय है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, आपने तो देख ही लिया, आप ट्वेंटी नाइन पर आ जाइए। भारत की विदेश नीति आधारित है, गुट निरपेक्षता की नीति पर आधारित है भारत की विदेश नीति। ब्रिटेन द्वारा चीन विजय की शुरुआत हुई थी, कह रहा है कि ब्रिटेन के द्वारा चीन विजय की शुरुआत हुई थी, तो कब हुआ था भाई? ऑप्शन नंबर आ, मतलब कैसे हुआ था? तो अफीम युद्ध के द्वारा हुआ था, ठीक है, अफीम युद्ध के साथ हुआ था। पहला वाला अफीम युद्ध कब से कब तक चला था? अठारह सौ उनचालीस से बयालीस तक चला था, ठीक है। पहला वाला जब अफीम युद्ध हुआ ना, तो इसमें हार जाने के बाद चीन को अंग्रेज के साथ एक संधि करना पड़ा था। कौन सा संधि?
नॉनकिंग की संधि करना पड़ा था। कब? 1842 में। फिर होता है दूसरा वाला अफीम युद्ध। कब होता है ये? 1856 से लेकर के 60, हाँ बिल्कुल इसी समय में हुआ था, ठीक है। दो संधि आपको, दो आपको अफीम युद्ध याद रखना होता है। कह रहे हैं कि निम्न में से कौन सी संधि यूरोप में साम्यवाद को रोकने के लिए बनाई गई थी? ऑप्शन नंबर थर्ड, नाटो की स्थापना की गई थी। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन नाटो की स्थापना 4 अप्रैल को हुआ था वर्ष उन्नीस सौ उनचास में। कह रहे हैं कि निम्न में से कौन स्वतंत्रता को अधिकारों के उत्पाद के रूप में देखता है? ऑप्शन नंबर बी लॉस्की, आपको नाम ध्यान रखना होगा, ठीक है। कह रहे हैं कि नंबर 33 में पेरेस्ट्रोइका का क्या आशय है, मतलब क्या समझते हो आप इसे, इसका क्या मतलब होता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पुनर्निर्माण होता है, ठीक है। अगर आपसे पूछेगा पेरेस्ट्रोइका का क्या मतलब होता है तो पुनर्निर्माण आपको बताना होगा यहाँ पर। अच्छा, सोवियत संघ का पतन भी आपसे पूछा जाता है ना, कब हुआ था बताइए। सोवियत संघ का पतन 1990, 1991, 1992 या फिर 1993, कब हुआ था? तो आपको 1991 बताना होता है, ठीक है। 1991 में हुआ था, इसका क्या हुआ था? पतन हुआ था। निम्नलिखित में से कौन नाजीवाद का संस्थापक था? नाजीवाद का संस्थापक था एडोल्फ हिटलर। कौन था? Adolf Hitler। समझिएगा, हिटलर जो है ना, वर्ष 1933 ईस्वी में क्या हुआ था? जर्मनी का क्या बना था? तानाशाह बना था। हिटलर के द्वारा ही वर्साय की संधि और राष्ट्र संघ का जो भी कहिए कि सिद्धांत वगैरह था ना, उसको तोड़ा गया था। जो ये आपका नाम दिख रहा है ना, बेनिटो मुसोलिनी, ये भाई साहब क्या किए थे? ये ना फाशीवाद की स्थापना किए थे। किसकी? फाशीवाद की स्थापना किसने किया था? मुसोलिनी ने किया था। मुसोलिनी कहाँ का था? कहाँ का तानाशाह था? इटली का तानाशाह बना था ये। बिस्मार्क यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। बिस्मार्क के बारे में आपको ध्यान रखना होगा कि जर्मनी के एकीकरण का श्रेय जाता है इसे, ठीक है, बिस्मार्क को।
बिस्मार्क जो है 1871 से 90 तक जर्मनी का चांसलर भी रहा था, यह भी आपको ध्यान रखना होगा। और एक नाम याद रखिएगा, स्टालिन, स्टालिन, ठीक है। ये जो आधुनिक रूस है, यानी कि जिसे आप पूर्व सोवियत संघ कहते थे और आधुनिक रूस है, इसका निर्माता माना जाता है इसे ही, स्टालिन को। नंबर 36 है, कौन सा यूरोप में, निम्नलिखित में से कौन सा है जो यूरोप में सामंतवाद के उदय का प्रमुख कारण रहा था? अच्छा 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 अच्छा, एक सवाल छूट गया ना, लोग देखते हैं। चलिए बताइए, रोमन साम्राज्य के पश्चात बर्बर राज्यों की स्थापना हुई थी, इसी वजह से। क्या कह रहा है यहाँ पर, किसने कहा है कि इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है? देखिए ये ना कार्ल मार्क्स के द्वारा कही गई बात है। क्या? इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है। आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, फ्रेडरिक एंगल्स एक नाम था, फ्रेडरिक एंगल्स और कार्ल मार्क्स, यह दोनों व्यक्ति मिलकर के समाजवादी विचारधारा को आगे बढ़ाए थे, ठीक है। दास कैपिटल नाम याद है आपको? दास कैपिटल, दास कैपिटल पुस्तक ना कार्ल मार्क्स का ही है। प्रकाशित कब हुआ था यह भी आपसे पूछा जाता है, 1867 में प्रकाशित हुआ था। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब कितना इंपॉर्टेंट है बता नहीं सकते हैं <laughs> है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बस ये ध्यान रखिएगा। कह कम रहे समझिए ज़्यादा। कह रहे यहाँ पे अभी आपने देखा कौन सा यूरोप में सामंतवाद के उदय का प्रमुख कारण था, तो रोमन साम्राज्य के पतन के पश्चात बर्बर राज्यों की स्थापना यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। चलिए आइए 37 पर। थोड़ा सा हो सकता है कि आपको देखने में प्रॉब्लम हो इस पेज में, मैनेज करिएगा। निम्न में से किस यूरोपीय जाति को इंडोनेशिया में प्रभुत्व जमाने में सफलता मिली? प्रभुत्व जमाने में ऑप्शन नंबर डी डचों को मिला था। डच को इंडोनेशिया में प्रभुत्व प्रभुत्व जमाने की सफलता कहिए कि मिल गई थी। ध्यान दीजिएगा कि 1619 का ईस्वी था, 1619, इस समय डचों ने एक जगह है बेटिविया, उस पर अधिकार किया था। बेटिविया है भाई क्या, सोचेंगे बेटिविया क्या है, अभी आपको बताते हैं क्या है बेटिविया। किसका पुराना नाम है पता है?
जकार्ता का। अब तो आप समझ गए होंगे, ठीक है, याद रखिएगा, इस पर वो क्या था। अच्छा, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ये सब तो आपको पता होगा, अभी बताएंगे भी नहीं, नहीं भी पता है तो नहीं बताएंगे। किस घटना ने अमेरिका को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल कर दिया था? अमेरिका को सेकेंड वाले में कह रहा है, पहले वाले में नहीं कह रहा है। तो पर्ल हार्बर पर जापानी सैनिकों का हमला हुआ था। कब हुआ था? अभी आपने देखा भी था, 7 दिसंबर 1941 को हमला कर दिया था जापान ने। कहाँ पर? पर्ल हार्बर नौसैनिक अड्डा पर। पर्ल हार्बर ना किस महासागर में है यह पूछा जाता है। पर्ल हार्बर हिंद, हिंद महासागर में है ये, डियागो गार्सिया द्वीप पर है। जापान ने पहली बार मानव बम का प्रयोग कहाँ पर किया था, किस लिए किया था? तो पर्ल हार्बर को ही ध्वस्त करने के लिए किया था, ठीक है। और इसके बाद यूएसए जो है 8 दिसंबर 1941 को युद्ध में शामिल हो गया था। छः नहीं बताने ही वाले देखो, देखिए नंबर 39 कह रहे हैं, गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कब और कहां पर आयोजित किया गया था? ऑप्शन नंबर सी बेलग्रेड 1961 में हुआ था। देखने में अगर साइड से कट रहा होगा तो मैनेज करिए। गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन से समझिए, बेलग्रेड 1961 में हुआ था। कौन सी मशीन वाटर फ्रेम और स्पिनिंग जेनी का मिश्रण है? बहुत अच्छा, बताइए कौन सा है, बहुत अच्छा सवाल है। Option number B spinning mule आपको बताना होगा। मशीन, वाटर फ्रेम और स्पिनिंग जेनी का मिश्रण स्पिनिंग म्यूल है। नाम आपको याद रखना होगा, सैमुअल क्या था, क्रॉम्पटन। सैमुअल क्रॉम्पटन ने क्रॉम्पटन ने स्पिनिंग म्यूल का आविष्कार किया था। कब किया था? 1776 में किया था, ठीक है। जो सूत कताई वगैरह होता है ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा कहिए कि क्या हुआ था, स्पीड हो गया, आ गया था। अच्छा, रेल स्टीम इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो जॉर्ज स्टीफेंस ने किया था, यह तो आपको पता होगा। बताएं कि वर्ष 1950 के पहले हिंद चीन में कौन से देश शामिल थे? तो ऑप्शन नंबर आपको बताना होगा वियतनाम, कंबोडिया और लाओस सही जवाब है। वर्ष 1950 के पहले ना हिंद चीन में वियतनाम, कंबोडिया और लाओस देश शामिल थे।
पहला वाला विश्व युद्ध कब हुआ था? अब जानते ही हैं, रहने दीजिए। साम्यवाद का प्रयोग, पहला प्रयोग किस देश में हुआ था? साम्यवाद का सर्वप्रथम प्रयोग किस देश में हुआ था? तो सबसे पहले हुआ था कहाँ पर? ऑप्शन नंबर थर्ड सही जवाब, रूस में हुआ था। ठीक है, अक्टूबर क्रांति के बाद बोल्शेविक दल जो थे उन्होंने अपना नाम साम्यवादी दल रख लिया था। साम्यवादी घोषणा पत्र का प्रकाशन पूछा है पहली बार कब हुआ था? बहुत ही ज़्यादा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, समझिए। पहली बार साम्यवादी घोषणा पत्र का प्रकाशन कब हुआ था? तो वर्ष अठारह सौ वर्ष अठारह सौ अड़तालीस में हुआ था। कार्ल मार्क्स और एंजल्स के द्वारा एंजल्स के द्वारा किया गया था। साम्यवादी घोषणा पत्र दूसरी बार पूछा जाता है, दूसरा वाला वर्ष 1919 में लेनिन के नेतृत्व में प्रकाशित किया गया था, ध्यान रखिएगा। अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम के नेता कौन थे? तो ऑप्शन नंबर डी जो वाशिंगटन है, यही रहे थे। जॉर्ज वाशिंगटन, वाशिंगटन के नेतृत्व में अमेरिका में जो स्वतंत्रता आंदोलन हुआ था ना, वो लड़ा गया था। अमेरिका का स्वतंत्रता आंदोलन पूछा जाएगा कब से कब तक हुआ था, ईस्वी दे करके ऑप्शन में आपसे कब से कब तक में पूछा जा सकता है। पचहत्तर से तिरासी तक चला था। पेरिस की संधि के द्वारा ना सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में ना अमेरिका को स्वतंत्रता मिल गया था। चार जुलाई, कब? चार जुलाई को अमेरिका अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। और जॉर्ज वाशिंगटन जो थे इन्हीं को अमेरिका का पहला राष्ट्रपति फिर चुन लिया गया था। ठीक है, इसे भी ध्यान रख लेना है। अच्छा, एक बात और सुनिए, जो अमेरिका है वहाँ पर दास प्रथा को समाप्त किया गया था, पता है ना दास प्रथा को अमेरिका में? तो अठारह सौ ना इकसठ से इकसठ से अठारह सौ पैंसठ के बीच में ये वाला दास प्रथा के खिलाफ युद्ध चला था। अब्राहम लिंकन नाम याद रखिएगा, उनके समय में ये खत्म हुआ था। और मार्टिन लूथर किंग जूनियर थे, उन्होंने अमेरिका में रंगभेद नीति के खिलाफ में आंदोलन चलाए थे। पंद्रहवीं शताब्दी में कौन से व्यापारी सबसे पहले हिंद चीन पहुंचे थे? पंद्रहवीं शताब्दी में कह रहा है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट पुर्तगाली आए थे। भारत, अगर भारत आने का क्रम पूछेगा पी डी ई एफ, पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, फ्रेंच या फ्रांसीसी कहिए, ये आए थे। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा पंद्रहवीं शताब्दी में पुर्तगाली व्यापारी सबसे पहले हिंद चीन पहुँचे थे। ठीक है, भारत आने वाला पहला यूरोपियन कंपनी का नाम, कंपनी जो है कौन सा मतलब रहा था, पुर्तगाली ही था। और पुर्तगाली कंपनी भारत से जाने वाला अंतिम भी रहा था, ये तो आपको पता होगा। चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत आए थे।
पहला वाला विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण था, अरे भाई साहब कितना बार देंगे? ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या। कह रहा है कि अमेरिका में जो अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन है किसके द्वारा शुरू किया गया था? Option number first Martin Luther King junior के द्वारा। मार्टिन लूथर किंग जूनियर की श्वेतों के द्वारा ना हत्या कर दी गई थी, पता है कब? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में, 1967 में। अमेरिका का गांधी कहा जाता है इनको। जो नेल्सन मंडेला साहब हैं, ये नेल्सन मंडेला ये कौन थे पता है ना? ये गांधी जी के सपने को साकार करने के लिए कहिए कि दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद नीति के विरुद्ध में ये आंदोलन चलाए थे। उन्नीस सौ चौरानवे में यूएन ने रंगभेद नीति का समाप्त कर, मतलब उसे ख़त्म कर दिया था। दक्षिण अफ्रीका का गांधी नेल्सन मंडेला साहब को कहा जाता है। कह रहे हैं कि साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक कौन थे? Option number first Karl Marx सही जवाब है। देखिए ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1948 ईस्वी को ना पहली बार, ठीक है, फर्स्ट टाइम साम्यवादी जो घोषणा पत्र है ये जर्मन भाषा में तैयार किया गया था, प्रकाशित हुआ था। और आपसे पूछा जाता है वैज्ञानिक समाजवाद के जनक, तो आपको कार्ल मार्क्स ही यहाँ पर याद रखना होगा और यही बताना है। सेकेंड वाला जो विश्व युद्ध हुआ था इसका तात्कालिक कारण क्या था? पोलैंड पर जर्मनी का हमला कर देना। जर्मनी ने ना पोलैंड पर फर्स्ट सितंबर 1939 को हमला कर दिया था और फर्स्ट सितंबर 1939 को द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई थी। 1945 में समाप्त हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध का मूल कारण आपसे पूछा जाएगा तो याद रखिएगा वर्साय की संधि थोप दी गई थी, इसी वजह से हुआ था। दूसरा वाला विश्व युद्ध में 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को पोलैंड पर किसने आक्रमण किया था? एडोल्फ हिटलर ने किया था। किसने किया था? एडोल्फ हिटलर ने किया था। आइए 51 पर। अब यहाँ पर तो आपको और भी ज़्यादा देखने में शायद दिक्कत हो, चलिए हो तो मैनेज करिए। क्या कह रहा है कि सर्वप्रथम यूरोपियन व्यापारी जो हिंद चीन आए थे, अभी आपने देखा पुर्तगाली सही जवाब है। अच्छा भारत पर आ जाइए थोड़ा सा। पुर्तगाली कंपनी ने भारत में पहला कारखाना कब खोला? पंद्रह सौ दो तीन में। कहाँ पर? कोचीन में खोला। पुर्तगाल गोवा से कब गया? 1961 में। वास्को डिगामा का नाम आपने सुना है, अब्दुल मजीद के सहयोग से 17 मई चौदह सौ अंठानवे को केरल के कालीकट आए थे। अब्दुल मजीद कहाँ के? तो गुजरात के थे, व्यापारी थे। प्रसा के राजा विलियम प्रथम प्रथम को कहाँ जर्मनी का सम्राट घोषित किया गया?
वर्साय में। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। विलियम प्रथम ने कि इसके नेतृत्व में ना अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में, आपको याद रखना है कब, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में जर्मनी का एकीकरण किया गया था। अच्छा, प्रसा और फ्रांस के बीच में सेडान का युद्ध हुआ था कब? 1870 में, आपको बताना है। फ्रांस के शासक नेपोलियन तृतीय ने आत्मसमर्पण किया था किसके समक्ष, किसके सामने? प्रसा के सामने। आ, एक और हुआ था फ्रैंकफर्ट की संधि, ध्यान दें कौन सा, तो फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुआ था? वर्ष 1871 में, मई में, ठीक है। किसके किसके बीच में? फ्रांस और प्रसा के बीच में हुआ था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पर। टॉल्स्टॉय ने अपनी समाधि के विषय में कहा, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट निर्धन से निर्धन के समान हो, ये सही जवाब है। टॉल्स्टॉय ना एक प्रसिद्ध कहिए लेखक थे, दार्शनिक थे। इनके द्वारा पता है क्या लिखा गया है? टॉल्स्टॉय के द्वारा क्या लिखा गया है? इनके द्वारा लिखा गया है war and peace. War and peace किसके द्वारा लिखा गया है? लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा। इन्होंने ना जब इनकी मतलब ये इनका निधन होने वाला था उसके पहले इन्होंने कहा ना कि मेरी समाधि ना निर्धन से निर्धन व्यक्ति की तरह बनाना, ठीक है, और उनके मृत्यु पर किसी का भाषण ना हो यह भी कहे थे। महात्मा गांधी ना लियो टॉल्स्टॉय से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे और गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में टॉल्स्टॉय आश्रम की स्थापना भी किए थे वर्ष 1910 में, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल 53 में से एक सवाल आपके लिए था, आशा है कि आपने जवाब दे दिया होगा। टोटल 52 क्वेश्चंस आपने देखा, डिस्कशन के साथ आपको बताया गया। जो ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कशन था वो आपको दिया जा चुका है। आशा करते हैं क्लास आपको पसंद आया होगा। अभी आप इस क्लास को देख लिए, फिर से कहा जा रहा है कि आप कोशिश करिए रिपीट करके अगर देखना हो देख लेने का। अगर लगेगा तो आपको यहाँ पे एक स्क्रीन थंबनेल शो करेगा, अगर लगेगा कि हाँ वो आपको क्लास देना चाहिए। यहाँ पे एक और क्लास आपको World history का तब दिख रहा है, दिख रहा है या दिखेगा कुछ समय के बाद, तो आप ना उसे देख लीजिएगा। उसमें भी आपको लगभग, उसमें लगभग 150 के आसपास टू द पॉइंट जो क्वेश्चंस हैं जिसका कि सीधा सीधा जवाब आपको बस बताना ज़रूरी होता है वो बताया जाएगा बिना किसी एक्सप्लेनेशन का, कम समय में, मतलब 40 मिनट के आसपास में वो आपको दे दिया जाएगा क्लास। आप लोग उसे भी देख सकते हो, देख लीजिएगा। अब अगर आपको आज का क्लास पसंद आया होगा तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कुछ कहना होगा कमेंट करके बताइएगा।
आपके लिए अच्छा खासा मेहनत किया गया है। आशा करेंगे कि आप वीडियो को लाइक किए बिना और शेयर अपने मित्रों के पास किए बिना नहीं जाएंगे। आगे आपकी इच्छा जैसा ठीक लगे। और भी काफ़ी सारा क्लास का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप लोग उसे भी चाहें तो देख सकते हैं। अगर आपके काम का और क्लास रहे तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा।